इस वीडियो में बात करने वाले हैं उत्तर परदेश जीके का पूरा का पूरा निक्षोड यानि कि इसमें मैंने रखे हैं आपके लिए 500 कोशन्स और ये 500 कोशन्स वो कोशन्स हैं जो यूपी के सभी एक्जाम्स में बार बार पूछे जा चुके हैं और उनको हम यहाँ पर कॉशन नमबर बन की बात करें पूछा ये गया है कि मध्ध परदेश उत्तर परदेश के कितने जिलो को इसपष्ट करता है तो इसका सही आंसर हो जाएगा ग्यारा जिलो को इसपष्ट करता है ओप्शन नमबर थ्री आपका सही उत्तर हो जाएगा ध्यान लखेगा मध्ध प्रदेश उत्तर प्रदेश के ग्यारा जुलो को इसपर्ष करता है नेक्स कोशन को लेकर के बात के लेते हैं पूछा ये गया है कि उत्तर प्रदेश के कितने जिले नेपाल की अंतराष्टी सीमा को इसपर्ष करते हैं तो ये करते हैं साथ जिले ओप्शन नमबर वन आपका बिल्कुल सही उत्र हो जाएगा ध्यानकिएगा उत्तर प्रदेश के साथ जिले नेपाल की अंतराष्टी सीमा को इसपर्ष करते हैं नेक्स कुशन को लेकर के बात कर लेते हैं पूछा ये गया है कि उत्तर प्रदेश का सबसे कम छेत्रुफल वाला जिला कौन सा है याने कि एरिया के इसाथ से सबसे चोटा तो यह है आपका भदोही option number 4 आपका सही उत्तर हो जाएगा कितना एरिया है 175 हेटेयर नेक्स हम बात कर लेते हैं यहाँ पे पूछा ये गया है कि उत्तर प्रदेश का सबसे पूर्वी जिला कौन सा है तो सबसे पूर्वी जिला है आपका भलिया option number 2 correct answer होगा नेक्स कोशन को ले करके बात कर लेते हैं पूछा ये गया है कि उत्तर प्रदेश का सबसे पश्चिमी जिला कौन सा है तो सबसे पूर्वी जिला बलिया और पूछ्चिमी जिला शामली नेक्स हम बात कर लेते हैं यहाँ पे पूछा ये गया है कि उत्तर प्रदेश में भौन्ता मिट्टी पाई जाती है तो भौन्ता मिट्टी आपका पाई जाती है विंधे परवती छेतर में ऑप्शन नमबर वन करेक्ट आंसर होगा नेक्स हम बात कर लेते हैं पूछा ये गया है कि लाल मिट्टी उत्तर प्रदेश में कहां पाई जाती है तो दियान नकिएगा लाल मिट्टी जो है वो मिर्जापूर और सोनभद्र में पाई जाती है आप्शन नमबर फोर करेक्ट आंसर होगा नेक्स हम बात कर लेते हैं पूछा ये गया है कि गंगा नदी से राम गंगा कहां मिलती है तो गंगा नदी से राम गंगा कहां पर मिलती है कन्नोज के पास मिलती है option number two आपका बिल्कुल correct answer हो जाएगा next हम बात कर लेते हैं पूछा ये गया कि बेतवा नदी यमुना नदी से कहां मिलती है तो बेतवा नदी यमुना नदी से मिलती है हमीर पूर्ष पर यानि कि option number a आपका बिल्कुल correct answer हो जाएगा धियान लखेगा बेतवा नदी यमुना नदी की सहायक नदी है next question को लेकर के बात कर लेते हैं पूछा ये गया कि गोम्ती नदी का उद्गम होता है तो गोम्ती नदी का उद्गम कहां से होता है पीली भीट से होता है option number two आपका बिल्कुल correct answer हो जाएगा पीली भीट से में कहां पे फुल हर जील next हम बात कर लेते हैं पूछा ये गया कि उत्तर परदेश का कुल वनावरण है तो उत्तर परदेश का कुल वनावरण है 6.09% ठीक है 2017 की रिपोर्ट के नुसार उत्तर परदेश का कुल वनावरण है 6.09% next question को ले करके बात कर लेते हैं पूछा ये गया कि उत्तर परदेश का कुल व्रक्षा अवरण है तो ये कितना है ये भी आपको ध्यान लखना है 3.08 परतिशत यानि कि option number 4 आपका correct answer हो जाएगा ठीक है और ये भी 2017 की रिपोर्ट के अनुसार रहा है next हम बात के लेते हैं पूछा ये गया है कि उत्तर परदेश का सबसे बड़ा पक्षी विहार कौन सा है तो सबसे बड़ा पक्षी विहार है लाख बहोशी option number A आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा कहां पे है उत्तर परदेश में कन्नोज में है ध्यान लखियेगा next question को लेकर के बात के लेते हैं पूछा ये गया है कि उत्तर परदेश का सबसे पुराना पक्षी विहार कौन सा है तो सबसे पुराना पक्षी विहार है शहीद चंद शेखर अजाद पक्षी विहार कहां पे है नवाबगंश उन्नाओ और इसके स्थापना कप करी गई थी सन 1984 में करी गई थी ये भी ध्यान लखियेगा next question को लेकर के बात के लेते हैं पूछा ये गया है कि उत्तर परदेश में कितने चड़िया घर है तो उत्तर परदेश में तीन चड़िया घर हैं option number 2 आपका correct answer हो जाएगा अब ये तीन चड़िया घर कौन कौन से हैं लखनओ, कानपुर, गोरकपुर ये तीनों आपको धियान लखने है नेक्स्ट हम बात के लेते हैं पूछा ये गया है कि पारवती आरंगा वन जीव विहार कहां इस्थित है तो ये है आपका गोर्णा में option number 4 आपका correct answer हो जाएगा नेक्स्ट हम बात के लेते हैं पूछा ये गया है कि पटना वन जीव विहार इस्थित है तो पटना वन जीव विहार आपका एटा में है option number 1 आपका correct answer हो जाएगा next हम बात कर लेते हैं पूछा ये गया है कि चित्र कूट में इस्थित वन जीव विहार इस्थित है तो ये कौन सा है ये है रानीपूर यानि कि option number 3 आपका सही उत्तर हो जाएगा next question को लेकर के बात कर लें पूछा ये गया है कि कच्छवा वन जीव विहार इस्थित है तो कच्छवा वन जीव विहार आपका वरड़सी में है option number 1 आपका correct answer हो जाएगा ध्यान लखिएगा कच्छवा वन जीव विहार कहां है वरड़सी में next हम बात कर लेते हैं पूछा ये गया है कि महोबा में इस्थित है वन जीव विहार का नाम क्या है तो इसका नाम है विजय नगर ध्यान लखिएगा महोबा में कौन सा है वन जीव विहार विजय नगर next हम बात कर लेते हैं पूछा ये गया है कि पान, प्रयोग एवं प्राक्षिक्षण केंद्र कहां इस्थित है तो ये है आपका महोबा में option number 3 आपका सही उत्तर हो जाएगा next हम बात के लेते हैं पूछा ये गया है कि उत्तर प्रदेश में पुष्प इत्र कहां बनाया जाता है तो उत्तर प्रदेश में पुष्प इत्र आपका बनता है कनोज में option number 3 आपका सही उत्तर हो जाएगा next हम बात के लेते हैं पूछा ये गया है कि देश में पर्थम दूध संग की स्थापना कब हुई थी तो पर्थम दूध संग की स्थापना देश में सन 1938 में हुई थी और ये दूध संग का नाम क्या था ये भी आपको ध्यान अकना है लखनाव दूध उत्पादन सहकारी संग नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं पूछा ये गया है कि उत्तर प्रदेश का शुद्ध संचित छेतरफल कितना है तो यहाँ पर बात करी गई है उत्तर प्रदेश के छेतरफल को ले करके धियान अकिएगा 144,00,00,00,00 है वो उत्तर परदेश का शुद्ध संचित छेतरफ़ है next हम बात कर लेते हैं पूछाए गया कि उत्तर परदेश की सर्वधिक लंबी नहर कौन सी है तो सर्वधिक लंबी नहर कौन सी है यह आपका शारदा नहर option number 2 आपका बिल्कुल correct answer हो जाएगा कितना है बाई लंबाई कितनी है 12,368 किलोमीटर नेक्स को लेकर के बात करें पूछा ये गया है कि राम गंगा परियोशना इस्थापित है तो राम गंगा परियोशना इस्थापित है कहां पे बिजणौर में आप्शन नमबर 4 आपका बिल्कुल सही उतर हो जाएगा नेक्स को लेकर के बात करें यहाँ पे पूछा ये गया है कि शीतला जल विदुत परियोशना इस्थित है तो ये कहां पे इस्थित है जहासी में आप्शन नमर 1 आपका बिल्कुल सही उतर हो जाएगा और अगर आपसे पूछते हैं किस नदी पर तो आपको ध्यान लखना है बेतवा नदी पर नेक्स कोशन को लेकर के बात कर लें पूछा ये गया है कि उत्तर प्रदेश में हीरा कहां प्राप्त होता है तो ध्यान लखिएगा उत्तर प्रदेश में सीमित मातरा में मिर्जापूर और सोनभद्र में हीरा प्राप्त होता है option number one आपका बिलकुल correct answer हो जाएगा next question को लेकर के बात कर लें पूछा ये गया है कि उत्र प्रदेश में सबसे कम अनुसूचित जंजाती पतिशत्ता वाला जिला कौन सा है ध्यान लखिएगा इस question में लिखा हुआ है पतिशत्ता और पतिशत्ता लगने पे इसका आंसर बदल जाएगा ठीक है तो सबसे कम अनु next question को लेकर के बात करें पूछा ये गया है कि राम गंगा परियोजना इस्थापित है तो राम गंगा परियोजना कहां पर इस्थापित है बिजनौर में option number 4 आपका बिलकुल correct answer हो जाएगा next question को लेकर के बात कर लें यहाँ पे पूछा ये गया है कि शीतला जल विदुत परियोजना इस्थित है जासी में option number 1 आपका बिलकुल correct answer हो जाएगा और अगर आप से ये पूछते हैं कि किस नदी पर तो ध्यान अकियेगा बेतवा नदी पर next question को लेकर के बात कर लें यहाँ पे पूछा ये गया है कि उत्तर प्रदेश में हीरा कहां प्राप्त होता है तो उत्तर प्रदेश में सीमित मात्रा में हीरा प्राप्त होता है बांदा और मिर्जापूर में option number 4 आपका बिलकुल correct answer हो जाएगा next question को लेकर के बात कर लें यहाँ पे पूछा ये गया है कि उत्तर प्रदेश में सबसे कम अनुसूचित जनजाती पतिशत्ता वाला जिला कौन सा है देखे इस question के अंदर लिखा हुआ है पतिशत्ता तो पतिशत्ता लगने पर इसका आंसर बदल जाएगा और इसका आंसर ह next question को लेकर के बात कर लें यहाँ पे पूछा ये गया है कि उत्तर प्रदेश में सबसे कम अनुसूचित जाती आबादी वाला अब यहाँ पे बात कर लेकर के जनसंख्या को लेकर के तो ध्यान लखिएगा इसका आंसर हो जाएगा बागपत अगर आपसे पतिशत्ता पूछते हैं तो उसका आंसर हो जाएगा बागपत नेक्स को लेकर के बात कर लें यहाँ पे पूछा ये गया है कि उत्तर प्रदेश मुख मंतरी सामोहिक विभा योश्टा का शुबारम कब हुआ तो इसका शुबारम हुआ था तीन अक्टूबर सन 2017 में ठीक है ऑप्शन नंबर थ्री आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा जब ये योश्टा शुरू हुई थी तो उस टाइम में 35,000 रुपए दिये जाते थे और अब अपके टाइम में दिये जाते हैं 51,000 रुपए नेक्स को लेकर के बात करें पूछा ये गया है कि मुख मंतरी समगर ग्राम विकास योश्टना का शुबारम कब हुआ तो इसका सही आंसर हो जाएगा 24 जनवरी सन 2018 में इसका शुबारम हुआ नेक्स कोशन को लेगर के बात करें यहाँ पे पूछा यह गया है कि उत्तर परदेश नियाए ग्राम योशना का शुबारम कब हुआ तो इसका शुबारम हुआता 16 दिसंबर सन 2017 में आप्शन नमबर 4 आपका बिलकुल करेक्ट आंसर हो जाएगा नेक्स कोशन को लेगर के बात करें पूछा यह गया है कि अंतराष्टी राम कथा संग्राले एवं आर्ट गैलरी कहां पे है तो यह कहां पे है यह है फैजाबाद में आप्शन नमबर 2 आपका बिलकुल सहित्तर हो जाएगा और अब फैजाबाद का नाम बदल करके क्या रख दिया गया है आयोध्या तो यहां लखिएगा आयोध्या में है नेक्स कोशन को लेगर के बात करें पूछा यह गया है कि भिकारियों की संक्या में उत्तर परदेश का कौन सा इस्थान है तो उत्तर परदेश का है दूसरा इस्थान यानि की option number 4 आपका बिलकुल सही उत्तर हो जाएगा ध्यान लखिएगा 2011 की जन्गरणा के अनुसार बिकारियों की संक्या में उत्तर परदेश का दूसरा इस्थान है और पहला इस्थान किसका है पश्चिम मंगाल का नेक्स कोशन को लेकर के बात करें पूछा ये गया है कि उत्तर परदेश के मुख्य नियाधीश कौन है वर्तमान की बात करें तो इस ताइम में मुख्य नियाधीश है नियायमोती राजेश बिंदल option number 3 आपका बिलकुल correct answer होगा नेक्स कोशन को लेकर के बात करें पूछा ये गया है कि उत्तर परदेश का कुल आकांशी विस्तार कितना है तो उत्तर परदेश का कुल आकांशी विस्तार है 7 degree 36 ठीक है option number 1 आपका बिलकुल सही उत्तर हो जाएगा आकांशी बोलते हैं ये आपका vertical 450 ठीक है जमान लिएकर ये आपका उत्तर परदेश है तो ये आकांशी विस्तार next हम बात कर लिएते हैं यहाँ पे पूछा गया है देशांतरी विस्तार तो देशांतरी विस्तार धियान कियेगा 60 degree 0.9 ठीक है देशांतरी बोलते हैं इसको Next हम बात करे लेते हैं यहाँ पे पूछाई गया है कि उत्तर प्रदेश में कुल पक्षी विहार कितने हैं तो उत्तर प्रदेश में कुल पक्षी विहार की बात करी जाए तो यह है 11 ठीक है यानि कि option number 3 आपका बिल्कुल correct answer हो जाएगा Next question को लेकर के बात करें पूछा यह गया है कि उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा और सौर उर्जा सन्यंतर कहा है सबसे बड़ा सौर उर्जा सन्यंतर है आपका मिर्जापूर में मिर्जापूर में कहां पे विजय नगर गाओं में ठीक है और इसका इनार्गनेशन करा था किसने फ्रांस के राश्पती और हमारे देश के पधार मंत्री ने Next question को लेकर के बात करें पूछा यह गया कि उत्तर प्रदेश के सबसे कम जिलो को इसपर्ष करने वाला जिला कौन सा है तो यह कौन सा है यह है आपका ललितपूर यानि की option number 2 आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा सिर्फ एक जिलो को टश करता है किसका नाम है जहासी और इस तरीके से लटकता हुआ दिखेगा आपको मैप में next हम बात करें पूछा यह गया है कि प्रदेश के सबसे अधिक जिलो को इसपर्ष करने वाला जिला कौन सा है तो question यहाँ पर उल्टा हो गया इस कांसर हो जाएगा क्या option number 2 कितने जिलो को इसपर्ष करता है नव जिलो को next question को लेकर के बात करें पूछा यह गया है कि उत्तर परदेश का छेतर फल की दरश्टी से देश में कौन सा इस्थान है छेतर फल की दरश्टी से देश में चौथा इस्थान है option number 1 आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा पहले पर राजिस्थान, दूसरे पर मद्य परदेश तीसरे पर महराष्ट्र और चौथे पर आता है उत्तर परदेश next question को लेकर के बात करें पूछा यह गया है कि उत्तर परदेश के सीमा वर्ती राज कितने है तो सीमा वर्ती राज कितने है यह है आठ option number 2 आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा और अगर आपसे पूछ ले कि सीमा वर्ती राज और केंदर शासित परदेश कितने है तो एक केंदर शासित परदेश है और आठ क्या है आठ राज है ठीक है और वो केंदर शासित परदेश कौन सा है दिल्ली है नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं पूछा ये गया है कि देश में सरवधिक पोस्ट आफिस कहा है तो सरवधिक पोस्ट आफिस उत्तर परदेश में है option number 3 आपका बिल्कुल correct answer हो जाएगा next बात कर लेते हैं पूछा ये गया है कि देश में सरवधिक पूछा वाला जिला कौन सा है तो सरवधिक पोस्ट कहां पर होती है ये होती है आपका गोरगपुर में option number 4 आपका बिल्कुल correct answer होगा next पूछा ये गया है कि उत्तर प्रदेश में सर्वधिक कम वर्षा वाला जिला कौन सा है तो सबसे कम वर्षा कहां पर होती है यह होती है मत्रा में option number 1 आपका सही उत्तर हो जाएगा next question को लेकर के बात करें पूछाई गया कि उत्तर प्रदेश में जनसंख्या घनत्व कितना है तो उत्तर प्रदेश के जनसंख्या घनत्व को लेकर के बात करें तो यह है 829 व्यक्ति पर किलोमीटर स्क्वाइर तो यह आपको धियानक नहीं 829 व्यक्ति पर किलोमीटर स्क्वाइर क्या है उत्तर परदेश का जनसंक्या घनतो नेक्स हम बात करेंगे पूछा ये गया कि उत्तर परदेश में शहरी जनसंक्या का पतिशत कितना है ठीक है यानि कि यहाँ पर बात कर रहे हैं कि अर्बन जो एरिया है वहाँ पर कितना पतिशत है इसका सही आंसर कितना हो जाएगा 22.27 यानि की option number 3 आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा next question को लेगर के बात कर लेते हैं पूछा ये गिया कि उत्तर पदेश में ग्रामीर जनसंक्या का प्रतिशत कितना है तो ग्रामीर की बात करेंगे तो ग्रामीर जादा है कितना है 27.27 तीन पतिशत ठीक दोनों में से कोई एक याद कर लिए या फिर शहरी याद कर लिए या फिर ग्रामीर याद कर लिए उसके बाद उसमें से 100 माइनस कर दिए वो आपका निकलाएगा नेक्स हम बात कर लेते हैं यहाँ पे पूछाई गया कि उत्तर प्रदेश में महिला जीवन प्रतियाशा कितनी है ठीक है महिला की लाइफ को लेकर के बात करें तो यह कितनी है 65 दुशमलो 4 वर्ष यानि कि option number 2 आपका बिलकुल correct answer हो जाएगा नेक्स कोशन को लेकर के बात कर लेते हैं पूछाई गया कि उत्तर प्रदेश में पुरुष जीवन प्रतियाशा कितनी है तो पुरुष जीवन प्रतियाशा को लेकर के बात करें यह है 62 दुशमलो 9 वर्ष option number 4 आपका बिलकुल correct answer हो जाएगा नेक्स कोशन को लेकर के बात कर लेते हैं पूछाई गया है कि उत्तर प्रदेश की साचरता दर क्या है तो उत्तर प्रदेश की साचरता दर है 67 दुशमलो 7 प्रतिशत साचरता दर को लेकर के बात करें तो इसको इंग्लिश में कहते हैं literacy rate ठीक है census 2011 के recording जो है वो उत्तर प्रदेश की literacy rate क्या रही है 67 दुशमलो 7 प्रतिशत next question को लेकर के बात कर लेते हैं पूछा ये गया है कि उत्तर प्रदेश में आर्थिक संभाग चेतर कितने हैं तो अगर मैं बात कर लेता हूँ आर्थिक संभाग चेतर को लेकर के तो इसका आंसर हो लाएगा चार ठीक ना अब ये चार चेतर कौन कौन से हैं ये आपको धियानक नहीं सबसे पहली बात तो पूरवी फिर हम बात करेंगे पच्चमी फिर केंद्री और लास आता है आपक तो अगर हम बात करेंगे तो इसका आंसर हो लाएगा कौन भद्र ठीक है यहाँ पर बात कर रहे हैं किसको लेकर के अनुसूचित जिन जाती यानिकी सी स्टी की अबादी को लेकर के पूछा ये गिया कि उत्तर प्रदेश में कुल नगर निगम कितने हैं तो उत्तर प्रदेश में कुल नगर निगम है 17 यहाँ पर जो आपका सह नमबर टू हो जाएगा अब सबसे आखरी सत्रवा जो नगर निगम वो कौन सा रहा है वो रहा है शाजहांपुर नेक्स कोशिंग को लेगर के बात करें पूछा ये गया है कि जन्पत संत कबीर नगर का मुख्याले कहां पे हैं तो ये आप से पूछा गया है संत कबीर नगर का मुख्याले और इसका सही आंसर हो जाएगा खलीलाबाद नेक्स कोशिंग को लेगर के बात करें पूछा ये गया है कि जन्पत सोन भद्र का मुख्याले कहां है तो इसका मुख्याले है रॉबर्ट संग गंच यानि कि option number one आपका बिलकुल correct answer हो जाएगा नेक्स को ले करके बात करें हैं पूछा ये गया है कि उत्तर प्रदेश में सरवधिक विधान सभा सीटो वाला जिला कौन सा है तो सबसे जादा विधान सभा की सीटे आपको कहां देखने को मिलेंगी परियाग राज में option number four आपका बिलकुल correct answer हो जाएगा कितनी सीटे हैं 12 सीटे हैं दियान लखेएगा next question को ले करके बात करें पूछा ये गया है कि उत्तर प्रदेश में विधान सभा सीटो की संपूर संख्या कितनी है तो अगर मैं संपूर संख्या को ले करके बात करू तो इसका answer हो जाएगा 403 प्लस एक यानि कि 404 सीटे हैं अब 403 पे वोटिं होती है और एक सीट जोती है एगलो इंडियन के लिए next question को ले करके बात करें पूछा ये गया है कि उत्तर प्रदेश में अनुसूचित जाती के लिए आरक्षा सीटों की संख्या कितनी है तो आरक्षा सीटों की संख्या कि अगर हम बात करें तो यहां पे है 17 ठीक है option number 1 आपका बिल्कुल correct answer हो जाएगा नेक्स को ले करके बात करें पूछा ये गया है कि उत्तर प्रदेश के नेपाल सीमा रेखा के साथ लंबाई कितनी है ठीक है तो लंबाई को ले करके बात करें तो यह कितनी है 579 km option number 2 आपका बिल्कुल correct answer हो जाएगा next question को लेकर के बात कर लेते हैं पूछा ये गया है कि बिहार के साथ सीमा बनाने वाले उत्तर पदेश के कितने जिले हैं तो उत्तर पदेश के कितने जिले हैं साथ जिले हैं ठीक है बिहार के साथ सीमा बनाने वाले उत्तर पधेश के कितने जिले है साथ जिले है Next question को लेकर के बात करें पूछा ये गया कि उत्तर पधेश राज पिछला वर्ग आयो का गठन कब हुआ था तो पिछला वर्ग आयो का गठन हुआ था 9 March 1993 में Option No.4 आपका बिल्कुल Correct answer हो जाएगा नेक्स कोशन को लेकर के बात के लिएते हैं पूछा ये गया है कि राज्य मानवादिकार आयोग का गठन कब हुआ तो राज्य मानवादिकार आयोग का गठन हो गया था 7 अक्तूबर संदू हजार 2 में यानि की ऑप्शन नंबर 4 आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा दियान लखेगा स्टेट हुमेन राइट कमिशन का जो गठन हुआ था वो 7 अक्तूबर संदू हजार 2 में हुआ था दियान लखेगा नेक्स कोशन को लेकर के बात कर लेते हैं पूछा ये गया कि उत्तर पदेश में कुल कृषी परस्थिती की छेत्र कितने हैं तो ये कितने हैं यह हैं आपका 20 यानि की ऑप्शन नंबर 3 आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा नेक्स कोशन को लेकर के बात कर लेते हैं पूछा ये गया कि उत्तर पदेश में कुल किर्षी जलवायू छेत्र कितने हैं तो कुल किर्षी जलवायू छेत्र हैं 9 option number 1 आपका विल्कुल correct answer होगा नेक्स कोशन को लेगर के बाद कर लेए, पूछा ये गिए गिए कि उत्तर परदेश में कुल म्रदा समुचेतर कितने हैं तो कुल म्रदा समुचेतर हैं 8 यानि की option number 2 आपका correct answer होगा नेक्स कोशन को लेगर के बाद कर लेए यहाँ पर पूछा ये गिए कि बुंदियल खंड छेत्र में कुल उत्तर परदेश के जिले कितने हैं तो यहां पर पूछा गया है कि बुंदियल खंड छेत्र को लेकर के बात के बात के तो उत्तर परदेश के कितने जिले हैं तो उत्तर परदेश के साथ जिले हैं option number 2 आपका विल्कुल correct answer होगा next question को लेकर के बात कर लें यहाँ पे पूछा यह गिया है कि उत्तर परदेश किसान credit card योजना का आरंभ कब हुआ ठीक है तो इसका जो आरंभ हुआ था वो हुआ था 1993 से ठीक है इसमें option गलत दिखा हुआ है 1993 से लेकर के संदो हजार ठीक है option number 3 माल लिए यह जो आपका 99 है इसको थ्री कर दिजिए ठीक है 1993 से लेकर के संदो हजार के बीश में जो आपका वित्तिवर्ष होता है उसी में उत्तर परदेश किसान credit card योजना का आरंभ हुआ था नेक्स कोशन को लेकर के बात कर लेते हैं पूछा ये गिया कि उत्तर परदेश में नह जील कहा पर इस्थित है तो नह जील आपका कहाँ पर यह आपका मतुरा में option number 4 आपका correct answer हो जाएगा नेक्स को लेकर के बात कर रेते हैं हर दो यहले में next question को लेगर के बात करें पूछा यह गिया कि उत्तर परदेश में ओंधी ताल इस्थित है तो ओंधी ताल आपका कहां पर बनारस में है option number one आपका correct answer हो जाएगा next question को लेगर के बात करें पूछा यह गिया है कि उत्तर परदेश राज भूजल दिवस कब मनाया जाता है तो भूजल दिवस धियान लखिएगा 10 जून को मनाया जाता है option number 2 आपका बिल्कुल correct answer हो जाएगा next question को लेगर के बात करें यहाँ पे पूछा ये गया है कि राज में कुल वनावरण एवं रक्षावरण कितना है तो ये कितना है ये है 9,18 प्रतिशत option number 3 आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा और अगर वर्ग किलोमीटर की बात के तो ये है 22,121 वर्ग किलोमीटर next question को लेगर के बात करें पूछाई गया है कि खनीज, विकास, निगम की इस्थापना कप करी गई थी तो ये करी गई थी सन 1974 में option number 3 आपका correct answer हो जाएगा next question को लेकर के बात करें पूछाई गया है कि उत्तर परदेश में ओकर ओकर बोलते हैं गेरू को पाया जाता है तो गेरू कहाँ पर पाया जाता है बानदा जिले में पाया जाता है option number 3 आपका correct answer हो जाएगा next question को लेकर के बात करें यहाँ पर पूछाई गया है कि उत्तर परदेश वानकी परियोजणा का परदेश में आरंब कब हुआ था यानि कि बात करी जा रही है वानकी परियोजणा कब शुरू करी गई थी तो यह करी गई थी March 1998 में option number 2 आपका correct answer हो जाएगा next question को लेकर के बात करें यहाँ पर पूछा यह गया है कि उत्तर परदेश का सबसे छोटा वन जीव विहार कौन सा है तो सबसे छोटा वन जीव विहार है महावीर स्वामी वन जीव विहार यानि कि option number 1 आपका बिलकुल correct answer हो जाएगा और अगर आपसे यह पूछ लेते हैं कि उत्तर परदेश का सबसे छोटा वन जीव विहार महावीर स्वामी कहां पर है उत्तर परदेश में तो यह है आपका ललितबुर में next question को लेकर के बात करें पूछा यह गया है कि उत्तर परदेश में मयूर सनक्षण केंद्र इस्तापित है मयूर सनक्षण केंद्र से मतलब है मोरो के सनक्षण के लिए केंद्र तो यह कहां पर है यह है वरंदा वन में option number one आपका बिल्कुल correct answer हो जाएगा next question को लेकर के बात करें यहाँ पे पूछा यह गया है कि बखीरा पक्षी विहार कहां इस्तित है तो बखीरा पक्षी विहार संत कभीर नगर में इस्तित है यानि कि option number two आपका बिल्कुल सही उत्तित हो जाएगा इसका पुराना नाम क्या था खलीलाबाद next हम बात के लेते हैं पूछा यह गया है कि प्रियाग राज इस्तित एरपोर्ट का नाम क्या है तो इसका नाम क्या है बमरॉली हवायड़ा यानि कि option number three आपका बिल्कुल सही उत्तित हो जाएगा और यह जो लिखा हुआ चौधरी चरन सिंह हवायड़ा यह आपका लखनव में है next हम बात के लेते हैं पूछा यह गया है कि खेरिया हवायड़ा कहां इस्तित है तो खेरिया हवायड़ा आपका आगरा में इस्तित है यानि कि option number three आपका बिलकुल सही उत्तित हो जाएगा यह भी नाम धियाना किएगा कि इसका नाम बद्ला जा चुका है ठीक है दीन दयाल उपाद्ध्याए next हम बात के लेते हैं पूछा यह गया है कि उत्तर परदेश का सर्वधिक साच्छता वाला जिला कौन सह है तो सर्वधिक साच्छता वाला जिला कौन सह है यह है आपका गौतम बुधनगर कितना है 80 दुशमलो एक परतिशत 80 दुशमलो एक परतिशत next हम बात कर लेते हैं पूछा यह गया है कि उत्तर परदेश का न्यूनतम जन घनत वाला जिला कौन सह है तो न्यूनतम जन घनत वाले जिले को लेकर के बात करें यह है आपका ललितपूर ठीक है option number one आपका बिल्कुल correct answer हो जाएगा next question को लेकर के बात करें यहाँ पे पूछा यह गया है कि 776 दर के क्रम में भारत में उत्तर परदेश का कौन सा इस्थान है अगर मैं लिस्ट बनाने चलू न तो यह पूछा गया है कि उत्तर परदेश कहां पे आएगा तो उत्तर परदेश आएगा 29 नंबर पे option number four correct answer हो जाएगा और कितनी है भाई तो धियान लखिएगा 67.7 परतिशत है 2011 की जनगर्ना के अनुसार next हम बात के लेते हैं पूछा यह गया कि उत्तर परदेश में चौलर निरत्य का छेत्र कौन सा है ठीक है तो चौलर निरत्य को लेकर के बात करीके यह भाई यह कहां का निरत्य है तो इसका सही आंसर हो जाएगा मिर्जापूर और सोनभद्र option number two next हम बात के लिते हैं पूछा यह गया जिए कि परदेश में कालिंजर मेला कहां आयजित किया जाता है तो कालिंजर मेले को लेकर के बात करे तो यह आयजित होता है आपका बांधा में option number one आपका बिल्कुल correct answer हो जाएगा next हम बात के लिते हैं पूछा ये गिया है कि सुलाकुल महुच्छो मनाया जाता है तो सुलाकुल महुच्छो को लेकर के बात करें ये आपका आगरा में मनाया जाता है option number 3 आपका बिल्कुल correct answer हो जाएगा बहुती famous महुच्छो है हिंदू-Muslim एक्ता को लेकर के ये तेवार मनाया जाता है और कहां पे आगरा में next हम बात के लिए पूछा ये गया है कि दशेरा के आउसर पर नक्टिया मेला कहां पर लगता है तो नक्टिया जो मेला है वो आपका वरणसी में लगता है वरणसी में कहां पे चेत गंज नामक इस्थान पर दशेरा के आउसर पर नक्टिया मेला लगता है next हम बात के लिए पूछा ये गया है कि राज्य परियतन दिवस मनाया जाता है तो राज्य परियतन दिवस 14 फरवरी को मनाया जाता है option number 1 आपका बिल्कुल correct answer हो जाएगा next हम बात के लिए पूछा ये गया है कि महारिशी दगीची आश्रम एवं सीता कुंड इस्थित है तो ये कहां पर है ये है आपका सीतापुर में ही ठीक है तो इस तरीके से ध्यान नकियेगा next हम बात के लिए पूछा ये गया है कि शिराज हिंद उत्तर पदेश के किस जिले को कहा जाता है तो ये कहते हैं किसको जानपुर को option number 2 आपका बिल्कुल correct answer होगा next question को लिए गर के बात के लिए पूछा ये गया है कि राम पसाद बिस्मिल जी का जन्म इस्थान है शाजहापुर यानि की option number 4 आपका correct answer होगा है question की बात करें पूछा ये गया कि तेज बहादूर सप्रू का जन्म इस्थान कहा है तो इनके जन्म इस्थान को लेगर के बात के तो इनका जन्म इस्थान रहा है अलिगण option number 3 आपका बिल्कुल correct answer हो जाएगा next question को लेगर के बात करें यहाँ पे पूछा ये गया कि उत्तर प्रदेश का पहला हिंदी दैनिक अखबार कौन सा है तो पहले हिंदी दैनिक अखबार को लेगर के बात करें तो ये है आपका बनारस अखबार कब प्रकाशित हुआ था 1854 में next question को लेगर के बात करें यहाँ पे पूछा ये गया है कि उत्तर परदेश विज्ञान एवं पुर्दोग की परिशत का गठन कब किया गया तो इसका गठन करा गया था सन 1975 में option number 4 आपका correct answer हो जाएगा next question को लेगर के बात करें पूछा ये गया है कि केंदरी औशदी अलुसंदान संस्थान कहा है तो उत्तर परदेश में कहां पे है ये लखनों में है option number 2 आपका correct answer हो जाएगा इसको CDRI के नाम से भी जाना जाता है ये भी दियानक कियेगा next हम बात कर लेते हैं पूछा ये गया है कि यहाँ पे पूछा ये गया है कि पत्री नहीं पत्री जंजाती का इस्थान कौन सा है तो अगर मैं बात कर लेता हूँ पत्थारी जंजाती तो ये अधिकांच सोन भद्र में है यानि कि option number 3 आपका बिल्कुल सही उत्र हो जाएगा next हम बात कर लेते हैं पूछा ये गया है कि भारती कालीन और दोग की संस्थान कहां पे है तो ये आपका कहां पे ये है भदोही में option number 1 आपका बिल्कुल सही उत्र हो जाएगा next question को लेकर के बात करें पूछा ये गया है कि सिधार्त जिले का मुख्याले है तो सिधार्त जिले के मुख्याले को लेकर के बात करें तो ये है आपका लौगर option number 4 आपका correct answer हो लाएगा next हम बात करें पूछा ये गया है की गौतम बुध नगर के मुख्याले का नाम क्या है तो गौतम बुध नगर के मुख्याले का नाम है नौइड़ा इसको इंग्लिश में लिखते हैं NOIDA ठीक है NOIDA तो NOIDA को ले करके बात करें कभी-कभी इसका full form भी पूछ लेते हैं तो ध्यान लखिएगा New Oklahoma Industrial Development Authority इसका क्या है full form है Next हम बात करें यहां पर पूछा यह गया है कि उत्तर परदेश विदान सबा के पर्थम अध्यक्ष कौन थे तो पर्थम अध्यक्ष को ले करके बात करें तो यह थे पुर्षोत्तम दास टंडन जी Option No.1 आपका correct answer होगा Next हम बात के लेते हैं पूछा यह गया है कि उत्तर परदेश में राष्टी कुष्ट संस्थान कहां इस्थित है तो यह कहां पर है ध्यान कियेगा आगरा में इस्थित है Option No.2 आपका बिल्कुल correct answer हो जाएगा और इसको जल्मा संस्था के नाम से भी जाना जाता है Next हम बात के लेते हैं पूछा यह गया है कि उत्तर परदेश में दिया सलाई उद्दोग का परमुक केंदर है तो इसका परमुक केंदर आपका बरेली में है Option No.3 आपका correct answer हो गा नेक्स्ट बात कर लेते हैं पूछा ये गया है कि ओपरेशन ग्रीन परियोजना का उत्तर परदेश में शुबारम कब हुआ था तो ये आपका 2001 में शुरू करी गई थी ओप्शन नमबर 4 आपका correct answer हो जाएगा नेक्स्ट को लेकर के बात करें यहां पर पूछा ये गया है कि वर्ष 1937 से 1950 के मध्ध उत्तर परदेश को किस नाम से जाना जाता था तो अगर मैं बात करूँ उत्तर परदेश के पूरवी नाम को लेकर के इसका नाम था सनियुन प्रांथ यानि कि option number 1 आपका बिलकुल correct answer हो जाएगा नेक्स्ट बात कर लेते हैं पूछा ये गया है कि बजहर नामक परवत किस जनजाती द्वारा मनाया जाता है तो यहाँ पर question पूछा गया है बजहर नामक परवत किस जनजाती द्वारा मनाया जाता है तो इसका सही answer हो जाएगा थारू जनजाती द्वारा option number 3 आपका correct answer होगा next हम बात कर लेते हैं पूछा ये गया है कि पीतल के बरतन एवं धातु पात्र के लिए प्रसिद्ध जिला कौन सा है तो इसका सही answer हो जाएगा मुरादाबाद तीक है और मुरादाबाद को पीतल लगडी के नाम से भी जाना जाता है नेक्स हम बात के लेते हैं पूछाई गया कि मार मिट्टी उत्तर परदेश के किस छेत्र में पाई जाती है तो मार मिट्टी आपका बंदेल खंड छेत्र में पाई जाती है ओप्शन नमबर फोर आपका करेक्ट आंसर होगा next हम बात करेते हैं यहाँ पे पूछा यह गया है कि उत्तर पदेश का सर्वधिक जन घनत वाला जिला कौन सा है जो इसकी लेकर के बात करें इसका सही अंसर हो जाएगा गाजियाबाद option number one ठीक है next question को लेकर के बात करें पूछा यह गया है कि लोक निरत राहुला का संबन्द किस से है ठीक है तो अब यहाँ पे बात करीगे यह है लोक निरत राहुला को लेकर के और इसका संबन्द है बुंदेल खंड से option number three आपका correct answer होगा next नम बात करें पूछए गया कि उत्तर प्रदेश का मैंचिस्टर कहा जाता है तो उत्तर प्रदेश का मैंचिस्टर कानपूर को कहा जाता है option number one आपका सही answer हो जाएगा नेक्स हम बात कर लेते हैं, पूछ़ाएं कि राजीव गांदी पेट्रोलियम प्रदोग की संस्थान कहां पर है तो इसका सही आंसर हो जाएगा, रायबरेली जुब है, intro 2 कि उत्तर प्रदेश के पुलिस संग्राले की इस्थापना की गई तो पुलिस संग्राले को ले करके बात करें तो यह आपका गाजियाबाद में है option number three आपका सही उत्तर हो जाएगा next question को ले करके बात करें पूछा यह गया कि अटाला मस्जिद कहां पर है तो अटाला मस्जिद आपका जौनपूर में है option number three आपका सही उत्तर हो जाएगा next हम बात कर लेते हैं आपे पूछा यह गया कि उत्तर प्रदेश का पहला उर्दू अखबार कौन सा है तो पहले उर्दू अखबार को ले करके बात करें इसका नाम है सरदल अखबार option number a सही उत्तर हो जाएगा कब प्रकाशित हुआ था सन 1848 में ये प्रकाशित हुआ था next हम बात कर लेते हैं पूछा यह गया कि उत्तर प्रदेश गनेश शंकर विद्दार्ती पुसकार दिया गया है तो ये किस छेत्र में दिया गया है ये आपसे पूछा गया है इसका सही आंसर हो जाएगा पत्रकाशिता के छेत्र में option number two सही उत्तर होगा next हम बात कर लेते हैं पूछा यह गया है कि उत्तर प्रदेश के पूर्वी छेत्र में शामिल जिलो की संख्या कितनी है तो शामिल जिलो की संख्या आपका कितनी है बीस है option number four आपका correct answer हो जाएगा देखिए मैंने आपको बदाया था कि आर्थी के द्रश्टी से इसको चार छेत्म है ठीक है एक तो पूर्वी हो गया पश्चमी हो गया केंद्री हो गया और बुंदेल खड़ यह हम पहले के question में discuss कर चुके है नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं पूछा यह गया कि उत्तर प्रदेश में आर्मी एविएशन सेंटर इस्थित है तो आर्मी एविएशन सेंटर आपका जासी में इस्थित है option number one आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा next हम बात कर लेते हैं पूछा यह गया है कि भीम राओ अंबेडगर कुंडा का पूर्व नाम क्या है तो इसका पूर्व नाम है बेंती पक्षी विहार ठीक है यह बात ध्यान अकिएगा और कहां पे है प्रताब बढ़ में next हम बात कर लेते हैं पूछा यह गया है कि कैमूर वन्य जीव विहार इस्थित है तो कैमूर वन्य जीव विहार आपका मिर्जापूर और सोनभदर में इस्थित है option number four आपका बिल्कुल correct answer हो जाएगा next हम बात कर लेते हैं यहां पे पूछा यह गया है कि उत्तर प्रदेश की सबसे पुरानी नहर कौन सी है तो सबसे पुरानी नहर है पूर्वी यमना नहर यानि की option number one आपका बिल्कुल correct answer हो जाएगा दियान लखिएगा 1631 में शाजहां जी के दवारा इसको बनवाया गया था और सबसे पुरानी नहर कौन सी उत्तर प्रदेश की पूर्वी यमना नहर next question को लेकर के बात करें पूछा ये गया है कि उत्तर प्रदेश में नहरो की सरवधिक लंबाई किस जिले में है तो ये आपको ध्यान नकरा है किस जिले में है राबरेली में option number three आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा नेक्स को लेकर के बात करें पूछा ये गया है कि उत्तर प्रदेश में ग्रामीर शिशू लिंगा अनुपात कितना है तो ग्रामीर शिशू लिंगा अनुपात है 906 ऑप्शन नमबर 2 आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा नेक्स को लेकर के बात करें पूछा ये गया है कि उत्तर प्रदेश में अनुसूचित जनजाती इसको बोलते हैं हम शेडियूल ट्राइब जनसंग्या का प्रतिशत कितना है तो ये है आपका 0.6 प्रतिशत ऑप्शन नमबर 4 आपका करेक्ट आंसर होगा नेक्स हम बात करें पूछा ये गया है कि उत्तर प्रदेश का एक मात्री राज्जिकी जैन संग्राले कहां इस्तित है तो ये है आपका मत्रा में आपका सही उत्तर हो जाएगा नेक्स कोशन को लेकर के बात करें यहाँ पे पूछा यह गया है कि उत्तर परदेश बेसिक शिक्षा परिशत की स्थापना कब की गई तो इसके स्थापना करी गई थी 1972 में आप्शन नमबर 3 आपका सही उत्तर हो जाएगा ठीक है 25 जुराई 1972 में करी गई थी बेसिक शिक्षा परिशत की स्थापना नेक्स कोशन को लेकर के बात करें यहाँ पे पूछा यह गया है कि बुखसा जंजाती निवास करती है तो बुक्सा जिन जाती जो है ये आपका बिजनौर और आगरा में निवास करती है यानि कि option number two आपका सही उत्तर हो जाएगा next question को लेकर के बात करें यहाँ पे पूछा ये गया है कि भातखंडे संगीत संस्थान उत्तर प्रदेश की इस्थापना कब हुई तो इसकी इस्थापना कब करी गई थी इसकी इस्थापना 1926 में करी गई थी option number four आपका सही उत्तर हो जाएगा कहाँ पे लखनों में next question को लेकर के बात करें पूछा ये गया है कि वीर बहादुर नच्छत्रशाला इस्थित है तो ये कहाँ पे इस्थित है आपको धियान लखना है गोरकपूर में इस्थित है option number three आपका सही उत्तर हो जाएगा next question को लेकर के बात करें यहाँ पे पूछा ये गया है कि जांदी ताल खीरी जिले के किस वन जीव विहार में इस्थित है त जिर्गो जलाशे बांध इस्थित है तो ये बांध आपको धियान लखना है कहाँ पे इस्थित है मिर्जापूर में इस्थित है option number one आपका सही उत्तर हो जाएगा और किस नदी पर तो उस नदी का नाम भी क्या है जिर्गो ही है next हम बात करें पूछे ये गया है कि बुकल जाही नदी को लेकर के बात करें इसका उद्गमिस्थल रायबरेली है option number three आपका सही उत्तर हो जाएगा कहां से भरतपुर जीन से next question को लेकर के बात करें पूछे ये गया है कि बगेल खंड छेत्र की प्रमुख नदी कौन सी है तो प्रमुख नदी कौन सी है ये है आपका सोन नदी option number three आपका सही उत्तर हो जाएगा next question को लेकर के बात करें यहाँ पे पूछा ये गया है कि उत्तर प्रदेश में बलुई मिट्टी के उचे टीले का इस्थानी नाम क्या है तो इसका इस्थानी नाम क्या है भूड है option number one आपका सही आंसर होगा next हम बात करें next हम बात करें पूछा ये गया है कि 36 गड़ से सीमा बनाने वाला उत्तर प्रदेश का जिला कौन सा है तो ये है आपका सोन भदर option number two सही आंसर हो जाएगा next हम बात करें पूछा ये गया है कि उत्तर प्रदेश की नियुंतन सीमा रेखा किस राज से लगती है तो ये लगती है हिमाचल प्रदेश से option number one अच्छा हिमाचल प्रदेश से वो कौन सा जिला इसपर्ष करता है उत्तर प्रदेश का तो ध्यान लखिएगा सहारनपूर नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं पूछा ये गया है कि बिहार से सीमा बनाने वाले उत्तर प्रदेश के कितने जिले हैं तो उत्तर प्रदेश के साथ जिले हैं option number two आपका सही आंसर हो जाएगा नेक्स्ट हम बात के लेते हैं पूछा ये गिया है कि उत्तर प्रदेश में इस्थापित राष्टी हिंदी संग्राले कहा है तो राष्टी हिंदी संग्राले को लेकर के बात करें ये आपका आगरा में है और अप्शन नमबर 3 से उत्तर होगा लास्ट कोशन को लेकर के बात करें पूछा ये गया है कि उत्तर प्रदेश में किर्शी निर्यात जोन कितने हैं तो किर्शी निर्यात जोन यहाँ पे तीन है और अप्शन नमबर फोर सही उत्तर होगा और ध्यान लखेगा यह तीन कौन कौन से हैं सबसे पहली बात तो आगरा, आलू के लिए, लखनौ आम के लिए और सहारनपूर आम के लिए तो यह तीनों यहाँ पे जो छेत्र हैं यह आपके क्या है किर्शी निर्यात जोन है यहाँ पे पूछे यह गया है कि 25 नदी के तर्ट पर इस्थित तीर्थ कौन सा है तो यहाँ पे तीर्थ की बात करी गई है, यह तीर्थ है आपका चित्रकूट यानि कि option number 3 आपका विल्कुल correct answer हो जाएगा next question को लेकर के बात करें, यहाँ पे पूछे यह गया है कि उत्तर परदेश का ग्रामीर लिंगा अनुपात कितना है तो ग्रामीर लिंगा अनुपात की बात करें तो यह है आपका 918 option number 1 correct answer हो जाएगा अगर overall की बात करी जाए, overall लिंगा अनुपात उत्तर परदेश का तो वो है 912 और ग्रामीर की बात करें तो 918 नेक्स हम बात के लेते हैं यहां पर पूछा यह गया है कि उत्तर परदेश में कृषक, दूरगटना, बीमा, योजना का आरंब कब हुआ तो इस योजना का आरंब हुआ था संदू 2004 में यानि कि option number 4 आपका सही उत्तर हो जाएगा नेक्स हम बात के लेते हैं पूछा यह गया है कि उत्तर परदेश का शहरी लिंगा अनुपात कितना है तो शहरी लिंगा अनुपात की बात करें तो यह है आपका आर्ट सो चौरान नवे option number 2 आपका बिलकुल सही उत्तर हो जाएगा नेक्स कोशन को लेकर के बात करें पूछा यह गया है कि सर्वधिक ग्रामीर साच्छता दर्वाला जिला कौन सा है तो सर्वधिक ग्रामीर साच्छता दर्वाला जिला आपका औरईया है option number 3 सही उत्तर हो जाएगा नेक्स कोशन को लेकर के बात करें यहां पे पूछा यह गया है कि उत्तर प्रदेश राज ललित कला एकादमी की स्थापना कब हुई थी तो ललित कला एकादमी की स्थापना सन 1962 में करी गई थी नेक्स कोशन को लेकर के बात करें पूछा यह गया है कि उत्तर प्रदेश में पूछा यह गया है पीपर्ट टेक्नोलोजी कहा है तो इसकूल ऑफ पेपर टेक्नोलोजी आपका सहारंपूर में है option no.2 आपका सही उत्तर हो जाएगा काजस का परमुक उद्दोग उत्तर परदेश के सहारंपूर जिले में ही होता है next question को लेकर के बात करें पूछा यह गया कि भारती दलहन शोध संस्थान उत्तर परदेश में कहां पर है तो दलहन शोध की बात करें तो यह आपका कानपुर में है option number one आपका सही उतर हो जाएगा next question को को लेकर के बात करें, पूच्छा ये गया है की करमा लोक ने त्व traditions in a मतब पूछा यह गया कि कर्मा लोक में तो कहां का है यह कुशन यह होगा तो यह आपका सोनभद्र जिले का है option number two आपका सही उत्र हो जाएगा next question को लेकर के बात करें यहां पर पूछा यह गया है कि उत्र परदेश गन्ना अनुसंधान परिशद कहां पर है ठीक है बात तरी गई है यहां पर अनुसंधान परिशद को लेकर के तो ध्यान लखिएगा इसका आंसर हो जाएगा शाजहापुर ठीक है और अगर आपसे यह काउंसिल और संस्थान दोनों बाते अलग-अलग हैं तो अगर आपसे संस्थान की बात करिया है तो उसका आंसर हो जाएगा लखनाओ यानि यह ओप्शन नमबर फोर नेक्स कोशन को लेकर के बात करें पूछा ये गया है कि भारतेंदु नाट एकेडमी की इस्थापना कब की गई थी तो भारतेंदु नाट एकेडमी की इस्थापना सन 1975 में करी गई थी ऑप्शन नमबर वन आपका विल्कुल सही उतर हो जाएगा नेक्स कोशन को लेकर के बात करें यहां पे पूछा ये गया है कि उतर परदेश किसान बही योजना का आरंब किस वर्ष हुआ था तो इस योजना का आरंब 1992 से 1993 में हुआ था आप्शन नमबर थी आपका विल्कुल सही उतर हो जाएगा और ये कोशन बहुत बार एक्जाम में रिपीट हो चुका है नेक्स हम बात करें पूछा ये गया है कि परहिया जंजाती का निवास छेत्र है तो परहिया जंजाती कहां पर निवास करती है सोन भद्र में आप्शन नमबर टू आपका सही उतर हो जाएगा नेक्स को लेकर के बात करें यहां पर पूछा ये ग नेक्स कुशन को लेकर के बात करें यहाँ पहाँ पूछा यह गया कि बटेशवर मेला आज़ित होता है तो परसिद्ध बटेशवर मेला आगहां में होता है option नूमबर उन आपका बिल्गोल दो रौ основ नेक्स कोशन को लेकर के बाद करें पुछा ये गया है कि उत्तर परदेश में यूरेनियम पाया जाता है तो उत्तर परदेश में बहुत ही सीमित मात्रा में ललित पुर चिलेवे पाया जाता है आप्शन नमबर थ्री आपका सही उत्तर हो जाएगा नेक्स कोशन को लेकर के बात करें पूछा ये गया है कि सुरहाताल पक्षी विहार इस्थित है तो सुरहाताल पक्षी विहार आपका बलिया में इस्थित है आप्शन नमबर वन आपका बिल्कुल सही उतर हो जाएगा नेक्स कोशन को लेकर के बात करें पूछा ये गया है कि उत्तर परदेश का नियूंतम साच शर्ता दरवाला जिला कौन सा है तो नियूंतम साच शर्ता दरवाला जिला आपका श्रावस्ती है यानि कि option number two आपका सही उत्तर हो लाएगा नेक्स कोशन को लेकर के बात करें पूछा ये गया है कि उतरपदेश की 2001 से 2011 के मध्ध दश्की जनसंक्या व्रधी दर कितनी रही है तो ये आपको धियानक नहीं 20.2-3 परतिशत रही है और अप्शन नमबर 3 से उतर होगा नेक्स कोशन को लेकर के बात करें पूछा ये गया है कि छेतरफल की दरश्टी से उतरपदेश का सबसे बड़ा जिला कौन सा है छेतरफल की दरश्टी से उतरपदेश का सबसे बड़ा जिला है लखिमपूर खीरी और लखिमपूर खीरी का ओफिशल नेम खीरी है नेक्स हम बात के लेते हैं पूछा ये गया है कि जनसंख्या की दश्टी से उत्तर पदेश का सबसे बड़ा जिला तो जनसंख्या की दश्टी से उत्तर पदेश का सबसे बड़ा प्रियाग राज है option number 3 आपका सही उत्तर हो जाएगा next question को लेकर के बात करें पूछा ये गया है कि अबाई समारक पांचाल संग्राले इस्तित है तो ये आपका कहां पर इस्तित है बरेली में इस्तित है option number 3 आपका बिलकुल सही उत्तर हो जाएगा नेक्स कोशन को लेकर के बात करें यहां पर पूछाए गया है कि आचारे नरेंद्र देव अंतराश्टी बौध विद्धा शोध संस्तान कहां पर इस्तित है तो यह आपका लखनों में इस्तित है और अप्शन नमबर वन इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा अब देखे लेकिन अगर मैं पर्जन टाइम की बात करूँ वर्तमान में आचारे नरेंद्र देव अंतराश्टी बौध विद्ध शोध संसान वर्तमान में लखनों में इस्तापित है ठीक है नेक्स कोशन को लेकर के बात करें पूछा यह गया है कि महीगिरी जनजाती का परमुख नि नेक्स कोशन को लेकर के बात करें यहाँ पर पूछा यह गया हैकि उत्तरपरदेश में के नदी का पर्वेश होता है तो के नदीका परवेश बानदा से होता है यहाँ पर option नमबर तू आपका विल्कुल सईवत्र हो जाएगा ध्यान नके कि यहाँ एगा यह नंदी मध्य जीव विहार है चंद्रप्रभा option number 4 आपका विल्कुल सही उतर हो जाएगा ठीक है इस्थापना कप करीगी थी सन 1957 में करीगी थी नेक्स रम बात के लेते हैं पूछा ये गया कि उतरप्रदेश का सबसे छोटा पक्षी विहार कौन सहे तो सबसे छोटा पक्षी विहार पटना पक्षी विहार है अब देखिए पटना जो पक्षी विहार है वो पटना में नहीं है वो है उतरप्रदेश के एटा जिले में य जान नखिएगा यह कोश्चन भी पूछा जा चुका है नेक्स नम बात के लेते हैं पूछा यह गया है कि सेल खड़ी खनीज उत्पादन होता है तो सेल खड़ी खनीज उत्पादन हमीरपूर एवं जासी में होता है और आप्शन नमबर टू आपका बिल्कुल सही उत्तर हो लाइन में करा गया था ऑप्शन नमबर वन आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा नेक्स को लेकर के बात करें पूछा यह गया है कि काली पल्टन मंदिर साथ साथ नंगली तीर्थ एवं राज की सवतंता संग्राम संग्रालय इस्थित है तो यह तीनों चीज़े आपक की पक्षी अभ्यारण कहां इस्थित है तो यह आपका उत्तर परदेश के हदोई जिले में है और आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा और अगर आप से कोश्चन यह पूछ लिया जा है कि मुशाक हंद बांध किस जिले में है तो मुशाक हंद बांध आपका चंदौल पर नेक्स नम बात के लेते हैं پूछए गया कि प्रांती हाइजीन इंसिट्यूट कहां पर है तो प्रांती हाइजीन इंसिट्यूट आपका लखलों में है ऑप्ष्ण नमबर थरी आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा नेक्स कोशन को लेकर के बात करें पूछए यह कि उत्तर प्रदेश में सर्वधिक मेले किस जिले में लगते हैं तो सर्वधिक मेले आपको धियान लखना है मर्थुरा जिले में लगते हैं option number 2 आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा कितने 86 next अम बात के लेते हैं पूछाये गया है कि उत्तर प्रदेश में स्कूल हेल्थ कारिकरम प्रारम किया गया था तो उत्तर प्रदेश में स्कूल हेल्थ कारिकरम संदू 2008 में प्रारम किया गया था option number 2 आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा next बात के लेते हैं पूछाए गया कि उत्तर प्रदेश का पर्थम AIDS चिकित साले की स्थापना कहां की गई थी तो यह करी गई थी कानपूर में option number 4 आपका सही उत्तर हो जाएगा कानपूर में कहां पर कानपूर के medical college में इसकी स्थापना करी गई थी नेक्स question को ले करके बात करें पूछा ये गया है कि उत्तर प्रदेश में थारू जनजाती के लोग कितने तरही जिलो में निवास करती है थारू जनजाती कितने तराई जिलों में निवास करती है तो इसका आंसर हो जाएगा पाच जिलों में अब वो पाच जिले कौन कौन से हैं नोट दियेगा महराज गंज, सिधात नगर, बहराईज, खारी और श्रावस्ती थीक है तो ये आपको ध्यान लखने है नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं पूछे ये गिया है कि चावल द्वारा निर्मित, जाड नामक मंदिरा, स्वेम बनाने वाली उत्तर परदेश की जनजाती कौन से है तो ये आपको ध्यान लखना है थारू जनजाती है, आप्शन नमबर बन सही उत्तर हो जाएगा नेक्स्ट को लेकर के बात करें पूछा ये गिया है कि उत्तर परदेश राज महिला आयोग का गठन कब किया गया था तो इसका गठन सन 2004 में करा गया था, आप्शन नमबर बन आपका सही उत्तर हो जाएगा नेक्स कोशिंग को लेकर के बात करें पूचे एक गया है कि उत्तर परदेश कोशल विकास मिशन का शुबारम कब हुआ था तो कोशल विकास मिशन का शुबारम एककीज दिसंबर 2013 में हुआ था ओप्ष्न नंबर थ्री आपका सही उता हो जाएगा नेक्स कोशन को लेगर के बात करें यहाँ पे पूछा यह गया है कि उत्तर परदेश राज विधान परिशत का गठन कब हुआ यहाँ पे बात करें यहाँ राज विधान परिशत काउंसिल को लेगर के तो इसका जब गठन हुआ था वो हुआ था सन 1937 में यानि की आजादी से पहले और कुल सदस सव नेक्स्ट हम बात के लेते हैं पूछा ये गया कि उत्तर परदेश पंचायती राज अधिनियम कब पारित हुआ था तो ये पारित हुआ था सन 1947 में यानि की option number 2 आपका सही उत्तर होगा नेक्स्ट बात के लेते हैं पूछा ये गया कि उत्तर परदेश में पंचायत अधालतों का नाम बदल कर न्याय पंचायत कब किया गया तो ये करा गया था सन 2012 में option number 1 सही उत्तर होगा नेक्स्ट बात के लेते हैं पूछा ये गया है कि उत्तर परदेश राज्य सुषना आयोग के पर्थम अध्यक्ष कौन थे तो राज्य सुषना आयोग के पर्थम अध्यक्ष थे M.A. खान option number 1 आपका सही आंसर हो जाएगा नेक्स्ट हम बात के लेते हैं पूछा ये गया है कि बंदायू इस्थित जामा मस्जित का निर्मार किस ने करवाय था तो इसका निर्मार करवाय था इलतूतमिष ने option number 2 आपका सही उत्तर हो जाएगा नेक्स्ट हम बात के लेते हैं पूछा ये गया है कि किस मुगल शासक ने आगरा की बजाए दिल्ली को मुगल सामराज की राजधानी बनाया था तो ये किस ने बनाया था शाजहा ने बनवाया था आप्शन नमबर फोर आपका सही आंसर हो जाएगा नेक्स्ट बात के लेते हैं पूछा ये गया कि 1937 में सन्युक्त प्रांत में गठित कांग्रेसी सरकार के परधानमंत्री कौन थे तो उस त्राइम में परधानमंत्री पंडित गोविंद वल्लब पंद जी थे आप्शन नमबर फ्री आपका सही आंसर हो जाएगा लास्ट को लेकर के बात के रहें पूछा ये गया कि उत्तर प्रदेश में कुल कितने जिले हैं तो उत्तर प्रदेश में टोटल पशातर जिले हैं ओप्शन नमबर वन आपका सही उत्र हो जाएगा नेक्स कोशन को लेकर के बात करें यहाँ पे पूछा यह गया है कि उत्तर परदेश बॉडर एरिया डिवलप्मेंट कारिकरम का शुबारम कब हुआ तो इसका शुबारम करा गया था 1999 से 2000 के बीच में यानि कि option number one आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा बात यहाँ पे यह कही गई थी कि border area वाले ठीके जो सीमा वाले जन्पध हैं वहाँ पे क्या करा जाए कुछ facilities कुछ development के कारिकरम शुरू करे जाए जैसे कि वहाँ पे जल सेवा को बहतर करा जाए बिचली सेवा को बहतर करा जाए नेक्स्ट को लेकर के बात करें यहां पे पूछा यह गया है कि 2001 सी 2011 के मध्ध उत्तर पदेश की साक्षता दर्में व्रद्धी कितने प्रतिशत्की हुई है तो यह हुई है 11.4 प्रतिशत्की यहां पे आपका सही उतर हो जाएगा option number 4 ध्यान रखने वारी बात यह है कि 2000 अगर मैं बात करेंगे तो 2001 में तो 2001 में जो साक्षता दर्ती वो थी 56.3 और इसी तरीके से अगर मैं 2011 को लेकर के बात करूँ तो यह थी 67.7 अब दोनों का आप difference निकालेंगे तो निकल करके आएगा 11.4 नेक्स कोशन को लेकर के बात करेंगे यहाँ पर पूछा यह कि देश में जनसंख्या के दश्टी से सर्वधिक अनुसूचित जाती वाला राज्य कौन सा है तो राज्य की बात करेंगे तो यह है उतर परदेश option number 2 आपका विल्कुल सही उतर हो जाएगा कितना है तो ध्यान लखेगा 20.7 परदेश का अनुसूचित जाती कि अगर हम बात कर लें तो उतर परदेश में कितना परदेश है 20.7 परदेश है नेक्स कोशन को लेकर के बात करें पूछा यह गया है कि देश में पहली बार क्रतिम वर्षा कहां पर कराई गई तो क्रतिम अगर आपसे यह पूछा जाता है कि करतिम वर्षा यह किसके द्वारा कराई गई इसमें किसका योगदान था तो आपको नाम ध्यान रखना है IIT कानपूर का नेक्स कोशन को लेकर के बात करें पूछा यह गया है कि उत्तर परदेश में इस्थापित सुदुर सम्विदन उपयोग केंद्र कहां पर है तो यह है आपका लखनों में यहाँ पर आपका सही उत्तर हो जाएगा option number one और अगर आपसे यह पूछते हैं कि उत्तर परदेश में कि इस्थापित सुदुर सम्विदन उपयोग केंद्र लखनों में तो है लेकिन यह कब इस्थापित करा गया था तो 1982 में करा गया था यह भी ध्यान न कियेगा नेक्स को लेकर के बात करें यहाँ पर पूछे यह गया है कि बुनकरो हेतू जन्श्री बीमा योज्ट्ना का शुबारम कब हुआ तो इसका शुबारम 2003 में हुआ था option number four आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा नेक्स को लेकर के बात करें पूछे यह गया है कि जन्जाती एवं लोग कला संस्क्ति संसान कहां पर है तो यह आपका लखनव में है option number two आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा कब इसकी इस्ता आपना करी गई थी सन 1996 में करी गई थी नेक्स को लेकर के बात करें यहां पर पूछे यह गया कि उत्तर परदेश में कुल कितने फल पटी छेत्र है तो फल पटी छेत्र को लेकर के बात करें यहां पर आपका से उत्तर हो जाएगा बीस ठीक है जिसमें से सत्रा आम के दो अम्रूत के और एक आवलागा और अगर आप से यह पूछते हैं कि उत्तर पदेश में फल को ले करके जिलो का विस्तार कितना है तो 15 जिले आपको ध्यान लगने नेक्स कोशन को ले करके बात करें पूछे ये गया कि कनहर सिचाई परियोशना कहां पर इस्थापित है यह है आपका सोन भद्र में आप्शन नमबर तू आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा और किस नदी के उपर है तो यह भी ध्यान लगना है कनहर नदी पर नेक्स कोशन को ले करके बात करें पूछे ये गया है कि उत्तर परदेश में टेरा कोटा का प्रमुख उद्धोग केंदर आपका जो है केंदर वो आपका गोरकुर में है ौप्शन नमबर तृ आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा नेक्स कोशन को लेकर के बात करें, यहाँ पे पूछा यह गया है कि प्रदेश में पंजीकरत, जी आई टैग उत्पादन कितने हैं, तो यह आपका चार है, यहाँ पे आपका आप्शन नमबर फोर सही उत्तर हो जाएगा, जी आई क्या होता है, इसका फिलफार्म होता है, ज आगरा का पेठा, तो यह चार चीज़े आपको ध्यान लगनी है, नेक्स कोशन को लेकर के बात करें, पूछा यह गया है कि ग्यारवी पंच वर्षी योशना में उत्तर परदेश की आर्थिक विकासदर कितने पतिशत थी, तो यह कितने पतिशत थी, यह थी 7.0 पतिशत, यह सिंपल सी बात है, 7.0 नेक्स कोशन को लेकर के बात करें, पूछा यह गया है कि उत्तर परदेश में GST लागू कब हुआ, तो GST को लेकर के बात करें, इसका फुल-फॉर्म होता है Goods and Service Tax, और यह आपका लागू कब हुआ था, ध्यान लखने होनी बात है कि 1.0 2017, ठीक ह इस्थल कौन से है, तो ट्रांसफार्मर आपको ध्यान लखने है, यहाँ पर अगर मैं ट्रांसफार्मर को लेकर के बात करूँ, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा, जासी एवं मेरट, ठीक है, जादा तर यहाँ पर ध्यासी आपको आंसर मिलेगा, लेकिन मेरट में भी बना नचतर शाला कहां पर है, तो यह आपको ध्यान लखने है, रामपूर नचतर शाला है, उप्शन नमबर फोर आपका सही उत्तर हो जाएगा, नेक्स को लेकर के बात करें, यहाँ पर पूछा ये गया कि उत्तर परदेश की विशेश आर्थिक छेत्र कितने हैं, तो बिलकुल सही उत्तर हो जाएगा, अब ये पाच शेत्र कौन कौन से हैं, नोट कर दीजेगा, नौइडा हो गया, भधोई हो गया, मुरादाबाद हो गया, आगरा हो गया, और कानपूर हो गया, नेक्स को लेकर के बात करें, यहाँ पर पूछा ये गया है कि बबबर शेर, प्रजनन केंद्र एवं लायन सफारी पार्क कहां है, ठीक है, तो ये भी आपको धियानक नहीं, ये कहां पर है, ये है आपका इटाबा में, आप्शन नमबर थ्री आपका बिलकुल सही उत्तर हो जाएगा, नेक्स को लेकर के बात करें, यहाँ पर पूछा ये गया है कि तथा उत्तर परदेश की पहली चीनी मिल कब इस्थापित की गई, ठीक है, यानि कि भारत की बात करें या उत्तर परदेश की बात करें, पहली चीनी मिल कब इस्थापित करें गई थी, तो इसका सही आंसर हो जाएगा 1903 में, यानि कि ऑप्शन नमबर तू, कहां पर करी ग कितनी हैं तो यह आपको ध्यान एकना है यह 12 option number 3 आपका बिल्कुल सही उतर हो जाएगा इससे पहले अगर मैं 2003 की बात को तो 2003 में 10 अनुसूची जातियों को जोड़ा गया था ठीक है सूची बद में जोड़ा गया था 2003 से पहले सिर्फ दो ही थी नेक्स कोशन को लेकर के बात करें यहां पर पूछा यह गया है कि Central Avian Research Institute कहां पर है तो यह आपको ध्यान एकना है कहां पर है यह है आपका बरेली में option number 4 आपका सही उतर हो जाएगा बरेली में कहां पर इज़त नगर में नेक्स कोशन को लेकर के बात करें यहां पर पूछा यह गया है कि भारती हद करदा टक्नीकी संस्थान कहां पर है तो यह आपको धियान एकना है कहां है वरारसी में वरारसी में कहांपर चौका घाट नेक्स को लेकर के बात करें पूछा यहा है कि Water Sports Festival का अयोजन हुआ तो यह आपको धियानक ने कहा हुआ है, प्रियागराच में, option number one आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा. Next question को लेकर के बात करें, यहाँ पर पूछा यह गया है कि उत्तर प्रदेश में सबसे कम मेले का आयोजन किस जिले में होता है? तो सबसे कम मेले की बात करें, तो यह आपका पीली भीत में, option number one आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा. सबसे ज्यादा कम मैंने आपको बताई था, मतुरा में कितने? 86. नेक्स हम बात के लेते हैं, पूछा यह गया है कि प्रसिध शाकंबरी देवी मंदिर कहां इस्थित है? तो यह है आपका सहारनपूर में, option number two आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा. नेक्स कोशन को लेगर के बात करें, पूछा यह गया है कि क्रांतिकारी राजेंद्र पसाद लाहिली को फासी कहां दी गई थी? तो यह दी गई थी, गोना जेल में, option number four आपका सही आंसर हो जाएगा. नेक्स कोशन को लेगर के बात करें, यहाँ पे पूछा यह गया है कि महाजनपद शुरू सेन की राजधानी कहां थी? तो यह धियान लकना है, महाजनपद शुरू सेन की राजधानी आपको धियान लकना है, मतुरा थी, option number three आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा. नेक्स कोशन को लेगर के बात करें, पूछा यह गया है कि बारवी पंच वर्षी योशना में उत्तर परदेश का आर्थिक विकास कितना है? ठीक है, यहाँ पे आर्थिक विकास की बात करी गई है, तो आपको धियान लकना है, दस पतिशत, option number two आपका सही आंसर हो जाएग नेक्स कोशन को लेगर के बात करें, पूछा यह गया है कि देश की कुल ग्रामीर आबादी में उत्तर परदेश का पतिशत कितना है? तो उत्तर परदेश का पतिशत है 18.63 ठीक है, देश में सबसे नंबर एक पे, ग्रामीर आबादी में उत्तर परदेश का पतिशत जो है, वो सबसे नंबर एक पे है कितना है अठाल विशमलोग छे तीन नेक्स कोशन को ले करके बात करें पूछा ये गया है कि वायू अपर्दत से उत्तर प्रदेश के सरवधिक परभावित जिले कौन से हैं तो ये आपको धियान एकना है मतुरा और आगरा हैं ऑप्शन नंबर फोर आपका सही आंसर हो जाएगा नेक्स कोशन को ले करके बात करें पूछा ये गया है कि उत्तर प्रदेश में कागस उद्दोग का परमुख केंद्र कौन सा है तो कागस उद्दोग का परमुख केंद्र सहारनपूर है ऑप्शन नंबर फिरी आपका सही आंसर हो जाएगा नेक्स कोशन को ले करके बात करें पूछा ये गया है कि उत्तर प्रदेश में विभिन रेलवे जोन के कुल कितने मंडल है तो टोटल नौ मंडल है ऑप्शन नंबर टू आपका सही आंसर हो जाएगा नेक्स कोशन को ले करके बात करें पूछा ये गया है कि उत्तर प्रदेश में पूर्वी उद्दोगी गलियारा एबं पस्चमी उद्दोगी गलियारा का मिलान बिंदू कौन सा है तो इसका मिलान बिंदू है दादरी ऑप्शन नंबर वन आपका सही आंसर हो जाएगा नेक्स कोशन को ले करके बात करें पूछा ये गया है कि कलिक महत्सो का आयजन कहां किया जाता है तो ये कलिक महसो जो है ये आपका संभल में किया जाता है यहने कि option number one आपका बिलकुल सही answer हो जाएगा next question को लेकर के बात करें यहाँ पे पूछाएगा है कि माटी कला बोर्ड का गठन राज्ज में कब हुआ तो इसका गठन राज्ज में 2018 में करा गया था 19 जुलाई 2018 में ठीक है और माटी कला बोर्ड किसके लिए था तो ये कुमार लोगों के लिए था next हम बात करें यहाँ पे पूछा ये गया है कि उत्तरपरदेश अनुसूचित जाती एवं जन जाती आयोग के वरतमान अध्यक्ष कौन है तो वरतमान में है राम बाबु हरित यानी की option number 3 आपका सही आंसर हो जाएगा next question को लेकर के बात करें यहाँ पे पूछा ये गया है कि जारखन, छतीजगर, बिहार, एवं मध्यपरदेश चारों राज्यों को इसपर्श करने वाला उत्तरपदेश का कौन सा जिला है तो उत्तरपदेश का जिला है सोन भद्र जो इन चार राज्यों से सीमा इसपर्श करता है option number 1 आपका सही आंसर हो जाएगा next question को लेकर के बात करें पूछा ये गया है कि उत्तरपदेश के किस जिले में सबसे कम गर्मी दर्ज की जाती है तो ये आपको ध्यान लखना है बरेली में option number 4 आपका सही आंसर हो जाएगा next question को लेकर के बात करें यहाँ पूछा ये गया है कि सिक्टा करियाल एवं धनका किन मिट्यों के इस्थानी नाम है तो ये दोमट और बलाई मिट्टी के इस्थानी नाम है option number 1 आपका सही आंसर हो जाएगा नेक्स कोशन को लेकर के बात करें यहाँ पे पूछा यह गया है कि रुहेल खंड का मिनी कुम्भ किस मेले को कहते हैं तो यह आपको ध्यान अकना है ककोरे मेले को कहते हैं option no.3 आपका सही आंसर हो जाएगा नेक्स को लेकर के बात करें पूछे ये गया है कि उत्टर परदेश में परियटन को उद्दोग का दर्जा कब दिया गया तो ये दिया गया था 1998 में option no.2 आपका सही आंसर हो जाएगा नेक्स कोशन को लेकर के बात करें पुछे ये गया कि सोनांचल एवं पावर कैपिटल ओफ इंडिया कहा जाता है तो ये कहते हैं सोन भद्र को आप्शन नमबर तू आपका बिल्कुल सही उत्र हो जाएगा ठीक है क्यों कहते हैं क्योंकि यहाँ पे ज्यादा बिजली प्लां अगर सबसे आगे है ऑप्शन नमबर तू सही आंसर हो जाएगा नेक्स कोशन को लेकर के बात करें पूछा ये गया है कि जंगर्णा दोहजर ग्यारा के अनुसार उत्तर परदेश में कुल कारशील जंसंख्या का परतिशत कितना है तो ये कितना है ये है बत्तिस दुशमल नो परतिशत आप्शन नमबर तूर आपका सही आंसर हो जाएगा नेक्स को लेकर के बात करें यहाँ पे पूछा ये गया है कि नियुन्तम दश्की व्रद्धी वाला उत्तर परदेश का जिला कौन सा है तो ये है आपका कानपूर नगर आप्शन नमबर वन आपका सही आं कितना है परतिशत की बात करें तो 9.9 परतिशत नेक्स को लेकर के बात करें पूछा ये गया है कि अधिक्तम दश्की व्रद्धी वाला उत्तर परदेश का जिला कौन सा है तो इसमें आपको ध्यान अकना है गौतम बुद्धनगर आप्शन नमबर 3 कितना परतिशत है 49.1 परतिशत नेक्स को लेकर के बात करें पूछा ये गया है कि धर कहरी निरत्य तड़िया निरत्य किन छेत्रों के हैं तो ये आपको ध्यान अकना है मिर्जापूर और सोनबद्र आप्शन नमबर 1 सही आंसर हो रहेगा नेक्स को लेकर के बात करें पूछा ये गया है कि नट को लेकर के बात करें, पूछा ये गया कि पिसिद्ध सर्धाना महुट्षो कहां आयोजित होता है, तो ये आपका मेरठ में आयोजित होता है, ओप्शन नम्र four आपका सही आंसर हो जाएगा, लेक्स कोशन की बात करेवेगे, यहाँ पर पूछा ये गया कि चुनार किला, लमफाल हो गया और टांडाफाल तो ये तीनों चीज़े आपको धियान अकना है मिर्जापुर में इस्थित हैं लेक्स हम बात करें पूछा ये गया है कि प्राचीन एतिहासिक नगर कामपली वर्तमान में कहां पर है ये आपको धियान अकना है वर्तमान में फरूखा बात में है औप्शन नमबर वन आपका विल्कुल सही आंसर हो लाएगा लेक्स कोशन को लेकर के बात करें यहाँ पे पूछा ये गया है कि उत्तर परदेश में तेल शोधक कारखाना कहां इस्थित है तो तेल शोधक कारखाने को लेकर के बात करें यह आपको धियान अकना है मतुरा में इस्थित है औप्शन नमबर थ्री आपका सही आंसर हो लाएगा नेक्स कोशन को लेकर के बात करें यहाँ पे पूछा ये गया है कि उत्तर परदेश में प्लाइवुड उद्दोग के परमुख जिले कितने हैं तो प्लाइवुड उद्दोग के परमुख जिले आपको धियान लखना है तीन है आप्शन नमबर वन आपका विल्कुल सही उत्र हो जाएगा अब ये तीन जिले कौन कौन से हैं नोट कर लीजेगा सीटापूर, सहारणपूर और विज्णौर नेक्स कोशन को लेकर के बात करें यहाँ पर पूछा ये गया है कि उत्तर परदेश में इविलेज योजना का आरंब कब हुआ तो इविलेज योजना को लेकर के बात करें यह आपका दो हजार तेरा में शुरू करी गई थी आप्शन नमबर थी आपका विल्कुल सही उत्र ह लेगा 21 दिसम्बर 2013 में उतर प्रदेश में इविलेज यूर्जा का आरंब हुआ लेक्स कुशन को लेकर के बात करें यहां पे पूछा ये गया है कि खरवार जंजाती की कितनी उप जातियां हैं तो ये आपको धियान लखना है खरवार जंजाती की साथ उप जातियां हैं आप्शन नमबर 4 आपका बिल्कुल सही उतर हो जाएगा अब ये साथ जंजातियां कौन कौन सी हैं उनको लेकर के नोट कर लिजिएगा सूरज वण्शी, पटबंदी, दौलतबंद, खेरी, राउत, मांगती और गोचू नेक्स कोशन को लेकर के बात करें यहां पे पूछा ये गया है कि पतवार, राजपूत, वण्च किस से सम्मंधित माना जाता है तो ये आपको धियान लखना है किस से सम्मंधित माना जाता है बुक्सा जंजाती से यानि कि option number two आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा नेक्स कोशन को लेकर के बात करें पूछा ये गया है कि state, tv, demonstration and training center कहां इस्थित है तो ये आपको धियान लखना है कहां पे है, आगरा में है, option number one आपका बिल्कुल सहीवतर हो जाएगा और ये जो state, tv लिखा हुआ है, tv मतलब ये आपका tuber process से मतलब है, ठीक है नेक्स कोशन को लेकर के बात करें, पूछा ये गया है कि वीवी गिरी, national labor institute कहां इस्थित है तो ये आपको धियान लखना है, नौइडा में इस्थित है, option number two आपका बिल्कुल सहीवतर हो जाएगा नेक्स कोशन को लेकर के बात करें, यहाँ पे पूछा ये गया है कि जनगर्णा 2011 के अनुसार, उत्तर परदेश की कितनी कारिशील जनसंख्या का पतिशत किर्शी से संबंधित है तो ये आपको धियान लखना है, 59.3 यानि कि option number three आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा नेक्स कोशन को लेकर के बात करें, यहाँ पे पूछा ये गया है कि उत्तर परदेश में डक्षडी भाग में पहाड़ी पठार छेत्र किस युक की चटानों का है तो ये आपको धियान लखना है, pre-cambian yuk का है, option number four आपका सही आंसर हो जाएगा नेक्स कोशन को लेकर के बात करें, यहाँ पे पूछा ये गया है कि परदेश का पहला रैपनिंग चेंबर कहां लगाया गया तो रैपनिंग चेंबर को लेकर के बात करें, यह आपका प्रियागराश में लगाया गया, option number one आपका सही उत्र हो जाएगा अब यह रैपनिंग चेंबर होता है क्या है, रैपनिंग चेंबर मतलब यही होता है कि केले को पकाने के लिए, केले को आर्टिफिशिली पकाने के लिए, कुछ चेंबर टाइप का बनाया जाता है, उसी को बोलते है next question को ले गर के बात करें पूछा यह गया है कि उत्तरप्रदेश के लीची उतपादक जिले कौन से हैं तो लीची उतपादक जिले हैं साहरनपूर और मेरट option number 3 आपका सही answer हो जाएगा next question को ले के बात करें यहाँ पे पूछा यह गया है कि नई किर्शी नीती में किर्शी छेतर की व्रद्धी दर का लक्ष कितना है तो इसका लक्ष आपको बताना है ध्यान लखना है पाज बिशमलो एक यानि कि option number 2 आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा नेक्स कोशन को लेकर के बात करें यहाँ पे पूछा ये गया है कि भारत के उत्तरमद्र छेतर सांसर्किति केंद्र कहां इस्थित है तो ये आपको धियान लेकना है प्रियाग राज में इस्थित है option number 4 आपका बिल्कुल सही उतर हो जाएगा अब प्रियाग राज को बेसिकरी इसका केंद्र बनाये गया है और कब बनाये गया था 1986 में और भारत को साथ सांसरकितिक छेत में रखा गया है नेक्स कोशन को लेकर के बात करें पूछा ये गया है कि प्रदेश खादी ग्राम उद्दोग बोर्ड की इस्थापना कब की ग इस्थम आम का उत्पादन यानि की कलम आम का उत्पादन कहा होता है तो ये आपको धियान लखना है सहारनपूर और मेरट में ऑप्शन नमबर तू आपका विल्कुल सही आंसर हो जाएगा नेक्स कोशन को लेकर के बात करें पूछा ये गया है कि सबसे कम विधान सभा अब ये तीन जिले कौन कौन से हैं नोट करिएगा चित्रकूर्ट महोबा और श्रावस्ती कितनी सीटे हैं तीनों जगा पे दो दो सीटे हैं नेक्स कोशन को लेकर के बात करें यहाँ पे पूछा ये गया है कि कामत गिरी परवत तीर्थ इस्तल कहां इस्तित है तो ये अब ध्यानक नहीं कहां पे हैं चित्रकूर्ट में ऑप्शन नमबर फोर आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा नेक्स को लेकर के बात करें यहाँ पे पूछा ये गया है कि हरपा कालीन संसर्क्तिक इस्तल आलमगीर कहां इस्तित है तो आलमगीर इस्तल को लेकर के बात क कब की गई थी तो ये आपको धियान लखना है सन 1925 में करी गई थी ऑप्शन नमबर वन सही उत्तर हो जाएगा ठीक है दो नमबर सन 1925 में उत्तर परदेश की राज़दानी इलहाबाद से लगनाउं की गई थी नेक्स को लेकर के बात करें पूछा ये गया कि परसिध चित्तोरा जील कहां इस्तित है तो चित्तोरा जील के बाले में बात करें ये आपका बहराईज में है आप्शन नमबर वन आपका सही आंसर हो जाएगा नेक्स कोशन को लेकर के बात करें पूछा ये गया है कि समान वन्न जीव विहार कहां इस्थित है तो समान वन्न जीव विहार आपका मैनपुरी में है आप्शन नमबर टू आपका सही आंसर हो जाएगा नेक्स Question को लेकर के बात करें पूछा ये गया है कि महवाजिले की चर्खारी में अर्जुन नदी पर इस्तित अर्जुन बांध नहर से अन्न कौन सा चिला लाभांतित होता है तो अगर अन जिले को ले करके बात करें तो ये आपका हमीरपूर होता है option number 4 आपका सही आंसर हो जाएगा next question को ले करके बात करें पूछा ये गया है कि सरसावा हवायड़ा कहां इस्तित है तो ये आपको धियान अकना है सहारनपूर में option number 3 आपका बिल्कुल सही तर हो जाएगा सहारनपूर में जगा है ठीक है सरसावा जगा है और वहीं पर ये आपका सरसावा हवायड़ा है next question को ले करें पूछाए गया है कि शैरा ळत किस छेतर से प्रचलित है तो शैरा लत को ले करें ये आपका बुंदिलखंण से है यानि कि option number 2 आपका सही आनसर हो जाएगा नेक्स कोशन को लेकर के बात करें पूछाई गया है कि अमीर खुसरो का जन्मु उत्तर पदेश के किस इस्थान पर हुआ था तो ये हुआ था कास गंज में option number one आपका सही उत्तर हो जाएगा ठीक है नेक्स कोशन को लेकर के बात करें यहाँ पर पूछाई गया है कि Central Institute for Research on Capital कहाँ पर है तो ये आपको धियान लखना है मेरट डिस्टिक में है option number four आपका सही आंसर हो जाएगा नेक्स कोशन को लेकर के बात करें यहाँ पर पूछाई गया है कि भारती विश्व विज्ञान अनुसंदान संसान कहाँ पर है तो ये कहाँ पर है यहे आपका लखनों में option number three आपका सही उत्तर हो जाएगा ठीक है विश्व विश्व आपका क्या कहते हैं इसको हम बात करें तो इसको टॉक्सिकल रिसार्च सेंटर जो है नेक्स हम बात कर लेते हैं पूछाई गया कि उत्तर परदेश का एक मात्र मुक्त विश्व विद्दाले की इस्थापना कप की गई थी तो इसकी स्थापना जो करी गई थी वो सन 1998 में करी गई थी option number 3 आपका सही उत्तर हो जाएगा अब ये विश्विद्दाले का नाम क्या है नोट के लिएगा राजशरी पुरुशोत्तम दास टंडन मुक्त विश्विद्दाले नेक्स को लिएकर के बात करें यहाँ पर पूछा ये गया है कि उत्तर परदेश में कुल केंद्री विश्विद्दाले कितने हैं तो कुल केंद्री विश्विद्दाले 6 है option number 1 आपका सही आंसर हो जाएगा नेक्स हम बात कर लेते हैं पूछा ये गया है कि अंतराष्टी चावल अनुसंस्धान संस्था की दच्छड एशिया में छेतरी इकाई कहा है तो ये है आपका वरणसी में option number 4 आपका सही उत्तर हो जाएगा नेक्स को लेकर के बात करें यहाँ पर पूछा ये गया है कि 2007 में प्रारंबिक ग्रामीर खाद बैंक योजना उत्तर परदेश के कितने जिलों में संचालित है तो ये है आपका बारा जिलों में option number 1 आपका सही उत्तर हो जाएगा ठीक है पुर्वानचल के पाच और सासात बुंदेलखन के साथ नेक्स हम बात के लेते हैं पूछा ये गया है कि उत्तर परदेश किसान बही योजना का आरंब कब हुआ तो इसका आरंब जो हुआ था वो सं 1992 में हुआ था option number 1 आपका सही उत्तर हो जाएगा ठीक है बही खाते को लेकर के थी किसान के बही खाते को लेकर के ये योजना थी next हम बात के लेते हैं पूछा ये गया है कि लखिमपुर एवं बहराई जिलो की सीमा बनाने वाली नदी कौन सी है तो अगर मैं नदी को लेकर के बात करूँ तो ये है घागरा नदी, option number 2 आपका बिलकुल सही उतर हो जाएगा Next हम बात करें हैं, पूछा ये गया है कि hidden नदी यमुना में किस इस्थान पर मिलती है तो ये आपको धियान अकना है, गौतम बुधनगर के पास मिलती है, option number 3 आपका बिलकुल सही आंसर हो जाएगा Next question को लेकर के बात करें, पूछा ये गया है कि बेलन टोन्स नहसे लाबांतित होने वाला जिला कौन सा है तो ये है आपका प्रियागराज, option number 3 आपका सही आंसर हो जाएगा Next question को लेकर के बात करें, पूछा ये गया है कि उत्तर परदेश से गुजरने वाला सबसे लंबा राष्टी राजमार्ग कौन का है तो ये आपको धियान लखना है NH19, option number 4 ठीक है अगर पुराना नाम आपसे पूछा जाए तो इसका नाम था NH2 और नए नाम को लेकर के बात करें तो ये है NH19 और लंबाई कितनी है 756 किलोमीटर नेक्स्ट बात के लेते हैं पूछा ये है कि वर्ष्ट 2011 की जनगरना के अनुसार राज्ज में महिलावा पुरुष 76 दर के बीश का अंतर कितना है तो अगर मैं इस अंतर को लेकर के बात करूँ तो ये है बीश दुशमलो एक option number 1 आपका सही आंसर होगा नेक्स्ट हम बात के लेते हैं पूछा ये गया है कि व्यस्क लिंगानुपात एवं शिशु लिंगानुपात दोनों की दस्टी से उत्तर पदेश का देश में कौन सा इस्थान है तो उत्तर पदेश का देश में 26 इस्थान है option number 2 आपका सही उत्तर हो जाएगा नेक्स्ट हम बात के लेते हैं पूछा ये गया है कि राश्ती कथक संस्थान की इस्थापना कप की गई तो इसकी इस्थापना 1988 से 1989 के बीश में करी गई थी option number 4 आपका सही उत्तर हो जाएगा नेक्स्ट को लेकर के बात करें पूछा ये गया है कि जन घनक्त की द्रश्टी से उत्तर पदेश का देश में कौन सा इस्थान है तो उत्तर पदेश का देश में 907 आपका सही उत्तर हो जाएगा नेक्स कोशिंग को लेगर के बात करें पूछा यह गया है कि एतिहासिक इस्तल अतरंजी खेडा किस जिले में है तो ये आपको ध्यान लखना है एटा जिले में है ओप्षन नंबर बन आपका सही आंसर होगा नेक्स्ट हम बात के लेते हैं पूछा ये गया है कि उत्तर प्रदेश की आर्थिक राजधानी किसे कहा जाता है तो उत्तर प्रदेश की आर्थिक राजधानी कानपुर को कहा जाता है option number 2 आपका सही answer हो जाएगा नेक्स्ट हम बात के लेते हैं पूछा ये गया है कि उत्तरपदेश में जैन एवं बौध दोनों धर्मों का प्रसिद्ध तीर्थ कौन सा है तो प्रसिद्ध तीर्थ है आपका कौशामभी ओप्शन नमबर 3 आपका सही आंसर हो जाएगा नेक्स्ट हम बात के लेते हैं पूछा ये गया है कि गेटवे ओफ उत्तरपदेश किस नगर को कहा जाता है तो गेटवे ओफ उत्तरपदेश दियान लखियेगा गाजियाबाद को कहा जाता है आप्शन नमबर 4 आपका सही आंसर होगा नेक्स्ट हम बात के लेते हैं पूछा ये गया है कि वर्ष 2011 की अंतिम जनगर्ना के नुसार उत्तर परदेश में पूरे देश की कितने पतिशत जनसंग्या रहती है तो ये कितनी रहती है 16 दुशमलोग 5 एक पतिशत यानि कि option number 4 आपका सही उत्तर हो जाएगा नेक्स्ट हम बात के लेते हैं पूछा ये गया है कि उत्तर परदेश के किस वन जीव अभ्ध्यारण में राजधानी और देवदारी जहरना इस्थेत है तो ये आपको ध्यान लकना है चंद्र परभा वन जीव अभ्ध्यारण ठीक है कहां पे है चंदौली में नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं पूछा ये गया है कि उत्तर परदेश का कौन सा जिला अवनाली का अपरदन से अधिक परभावित है तो ये है आपका इटावा ऑप्शन नमबर टू आपका सही उत्तर हो जाएगा नेक्स्ट को लेकर के बात कर लेते हैं पूछा ये गया है कि उत्तर प्रदेश के करतनी घाट वन जीव अभ्यार को किशनपूर वन जीव अभ्यार के साथ प्रोजेक्ट टाइगर दायरे में कब लाया गया था तो ये लाया गया था 1987 में यानि कि option number 3 आपका विल्कुल सही उत्तर हो जाएगा हाँ नेक्स को लेगर के बात करलेते हैं पूछा ये गया है कि काच उद्धोग के लिए उत्तर प्रदेश का कौन सा नगर विख्यात है तो काच उद्धोग के लिए उत्तर प्रदेश का फिरोजा बाद नगर विख्यात है यानि कि option number 1 आपका बिल्कुल correct answer हो जाएगा निक्स्षिन को ले καर के बात करते हैं पूछा ये गला है कि उत्तर पडेश में उर्दु को दित्थि भाशा कब भोशिफ किया गया था तो ये करा गया था 1989 में आप्शन नमबर 4 आपका बिल्कुल सही उतर हो जाएगा नेक्स कोशन को लेकर के बात करें यहाँ पे पूछा यह गया है कि उत्तर प्रदेश में परमाडू विदुत केंद्र कहां इस्थापित है तो यह है आपका बुलंद शहर के नरोरा में ठीक है यहाँ पे आपका सही उत्तर हो जाएगा option number 2 नेक्स कोशन को लेकर के बात करें पूछा यह गया है कि उत्तर प्रदेश में आलू अनू संस्थान कहां है तो यह आपको ध्यान अकना है मेरट में है यानि कि option number 3 आपका सही आंसर हो जाएगा नेक्स को लेकर के बात करें पूछा ये गया है कि उत्तरप्रदेश में सोया बीन फसल का परमुक छेतर कौन सा है तो ये आपको ध्यान लगना है बुंदेल खंड है यानि कि option number one आपका सही answer हो जाएगा नेक्स को लेकर के बात करें पूछा ये गया है कि राष्टी जैविक खेती केंदर इस्थित है तो ये आपको ध्यान लगना है गाजियाबाद में इस्थित है option number four आपका सही answer हो जाएगा नेक्स कोशन को लेगर के बात करें पूछे ये गया है कि महारिशी बालमी की आश्रम कहां इस्थित है तो ये धियान लखना है आपको कानपूर नगर में इस्थित है कानपूर नगर के बिठूर नामगिस्थान पर ये इस्थित है नेक्स कोशन को लेकर के बात करें पूछे गया है कि उत्रपदेश में संगीत रतन पुरुसकार किसकी इसमती में प्रारम्द किया गया था नेक्स कोशन को लेकर के बात करें पूछे गया है कि कानपूर दिहाद का मुख्याले कहा है तो कानपूर दिहाद का मुख्याले अकबरपूर माती में है यानि की option number 4 आपका सही आंसर होगा नेक्स कोशन को लेकर के बात करें पूछे गया है कि उत्रपदेश में परंपरागत भूमी मापन की इकाई क्या है तो भूमी मापन की इकाई है बिगा यानि की option number 1 आपका सही आंसर होगा नेक्स कोशन को लेकर के बात करें पूछे गया है कि कनहिया लाल मरिक लाल केंदरी हिंदी संस्तान कहां इस्थित है तो ये आपको ध्यानक ना है आगरा में इस्थित है option number 3 आपका सही उत्तर हो जाएगा नेक्स हम बात करें हैं पूछा ये गया है कि भरत में चावल की खेती का सरवधिक छेतर कौन सा है लिखिए बात करें है ये यहाँ पे छेतर को लेकर के तो आपको ध्यानक ना है उत्तर प्रदेश ठीक है पर्थामिस्थान नहीं उत्तर प्रदेश का है लेकिन सरवधिक छेतर को लेकर के बात करें तो इसका अंसर उत्तर प्रदेश होगा Next question को लेकर के बात करें पूछा यह गया कि Uttar Pradish में एक जन्पद एक उत्पाद योजिना का शुबारम कब ऊथा तो उत्तर प्रदेश में एक जन्पद एक उत्पाद का शुबारम 24 जनवरी 2018 में हुआ था Option number 4 आपका सही answer हो लाएगा नेक्स कोशन को लेकर के बात करें पूछा ये गया है कि छेम काली देवी मंदिर कहां इस्थित है तो ये आपको धियान लखना है कनोज में इस्थित है option number one आपका विल्कुल सही उतर हो लाएगा नेक्स कोशन को लेकर के बात करें पूछा ये गया है कि परदेश की वर्दमान में लोका युक्त कौन है तो ये आपको धियान रखना है जस्तिस संजय मिश्रा जी है आपका सही उत्र हो जाएगा नेक्स्ट को लेकर के बात कर लेते हैं पूछा ये गया है कि उत्तर परदेश उच्छ न्याले की स्थापना अठारा सो चाचट में कहां होई थी तो ध्यान रखने वाली बात ये है कि अठारा सो चाचट में आगरा में करी गई थी आप्शन नमबर 3 उत्तर हो जाएगा और 1869 में उसको इलहाबाद शीफ्ट कर दिया गया था नेक्स्ट हम बात के लेते हैं पूछा ये गया है कि सवतंतता के बाद उत्तर परदेश की पर्थम विदान सभा का गठन कब हुआ था तो ये सन 1952 में हुआ था यानि की ऑप्शन नमबर 3 आपका सही आंसर हो जाएगा नेक्स्ट हम बात के लेते हैं पूछा ये गया है कि राश्टी मरत से अनुवानशिक संसान ब्यूरो कहां पर है तो ये आपको ध्यान लखनों में है उप्शन नमबर 4 आपका सही आंसर होगा नेक्स्ट को लेकर के बात करें पूछा ये गया है कि गीता शोत संसान की इस्थापना कहां हुई तो यह आपको धियानक ना है कहाँ पर हो थी वरंदावन में यानि कि option number 3 आपका सही उत्तर हो जाएगा next question को ले करके बात करें यहाँ पर पूछे यह गया कि कोपेन वर्गी करण के अनुसार उत्तर परदेश की जलवायू का प्रकार है तो यहाँ पर पूछा गया उत्तर परदेश की जलवायू का प्रकार तो यह है शुष्क शीत वाला मानसून प्रकार option number 1 आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा next हम बात करें पूछा यह गया कि मौराय ताल कहां इस्तित है तो मौराय ताल आपको धियान लखना है फत्यपूर में इस्तित है यानि कि option number 1 आपका सही उत्तर हो जाएगा next question को लेकर के बात करें पूछा यह गया है कि कीठम जील कहां पर इस्तित है तो कीठम जील को लेकर के बात करें यह आपको आगरा में देखने कुमिलती है option number 2 आपका सही उत्तर हो जाएगा next हम बात करें यह आपके पूछा यह गया है कि सुक्मा डुक्मा बांध कहां पर इस्तित है 3-4 बार question में पूछा जा चुका है तो यह आपको ध्यान लेकना है कि सुक्मा डुक्मा जो है वो आपका जासी में है यानि कि option number 4 आपका सही उत्तर हो जाएगा ठीक है और अगर पूछने किस नदी पर है तो बेतवा नदी पर है next question को लेकर के बात के लिए पूछा यह गया है कि tones एवं गंगा नदी का संगम कहां पर होता है तो यह आपको ध्यान लेकना है कहां पर होता है प्रियाग राज में होता है option number 3 आपका सही उत्तर हो जाएगा next question को लेकर के बात के लेते हैं पूछा ये गया कि कुकरेल नदी किसकी सहायक नदी है तो कुकरेल नदी गोंती नदी की सहायक नदी है option number 2 आपका सही उत्र हो जाएगा और अगर question ये आ जाता है कि गोंती नदी का उद्गम इस्तल क्या है तो ध्यान लखिएगा फूलर चीर पीली भीत में next हम बात के लेते हैं पूछा ये गया है कि उत्तर पदेश का निउन्तम 1 छेतरफल वाला जिला कौन सा है देखे बात करी गई यहाँ पे निउन्तम 1 छेतरफल वाले जिलों को ले करके तो ये आपको ध्यान लखना है संत कबीर नगर है option number 1 आपका सही उत्तर हो जाएगा next हम बात के लेते हैं यहाँ पे पूछा ये गया है कि निउन्तम 1 परतिशत वहाँ पे छेतरफल था यहाँ पे परतिशत को ले करके बात करी गई है तो इसका आंसर क्या हो जाएगा संत रविदास नगर यानि कि option number 4 आपका सही उत्तर हो जाएगा कितना परतिशत है ध्यान लखने किएगा 0.30 परतिशत next question को ले करके बात करें पूछा यह गिए कि सर्वधिक वन छेतरफल एवं पतिशत्ता वाला जिला कौन से है अब यहाँ पे दोनु बाते आ गई है तो ध्यान लखने किएगा यह है सोन भदर option number 3 आपका सही आंसर होगा next हम बात के लेते हैं यहाँ पे पूछा यह गिए कि सुहेलवा वन जीव विहार कहाँ पर है तो यह आपको ध्यान लखना है काफी विस्तरत इसका एरिया है तो बल्रामपुर गोंडा और श्रावस्ती इन तीन जी लोगो ठीक है option number 2 आपका सही उतर हो लाएगा next हम बात के लेते हैं पूछा यह गिए कि उतर प्रदेश में औसत किर्शी जोत का आकार कितना है तो यह है 0.76 है option number 3 आपका सही उतर हो जाएगा next हम बात के लेते हैं पूछा यह गिए है कि उतर प्रदेश में फसल सधनता का पतिशत कितना है तो यह आपको ध्यान लखना है 157.3 यानि कि option number 4 आपका सही उतर हो जाएगा 2014 पंदा की रिपोर्ट के अनुसार next हम बात के लेते हैं पूछा यह गिए है कि उतर प्रदेश में जोआर का सर्वधिक उत्पादन कहां पर होता है तो जोआर का सर्वधिक उत्पादन बांदा जिले में होता है option number 1 आपका सही उत्पादन कहां पर होता है तो चावल का सर्वधिक उत्पादन शाजहापूर में होता है option number 3 आपका सही उत्पादन हो जाएगा next हम बात के लेते हैं पूछा यह गिए है कि उत्पादेश में बाजरा का सर्वधिक उत्पादन कहां पर होता है तो बाजरे का सरवधिक उत पादन आगरा में होता है option number one सही उत्तर हो जाएगा next अम बात के लड़ते हैं पूछा ही गया कि उतरपदेश में गेहुं का सरवधिक उत्तपदन कहां पर होता है तो गेहुं का सरवधिक उत्तपदन हर दोई में होता है option number 2 आपका सही उत्तर हो जाएगा next रम बात के लेते हैं यापे पूछा ये गया है कि उत्रपदेश में तामबा उत्पालक का मुख्य जिला कौन सा है तो ये है आपका ललित्पूर यानि की option number 3 आपका विल्कुल सही उत्तर हो जाएगा next रम बात के लेते हैं पूछा ये गया है कि उत्तरपदेश में बेंत की छड़ियां कहां बना जाती है तो बेंत की छड़ियां बरेली में बनती है option number 4 आपका सही उत्तर हो जाएगा नेक्स हम बात के लेते हैं पूछा ये गया है कि उत्तर पदेश का व्रहत्तम उद्दोग कौन सा है तो व्रहत्तम उद्दोग यानि की बड़े उद्दोग को लेगर के बात करे तो हद करदा उद्दोग यानि की option number 3 आपका सही आंसर हुगा नेक्स हम बात के लेते हैं यहाँ पर पूछा ये गया है कि उत्तर पदेश में किसान मित्र योजना कब शुरू की गयी ती ठीक है तो 18 जून 2001 में शुरू करी गयी थी option number 1 सही उत्तर हो जाएगा नेक्स्ट को लेकर के बात करें यहाँ पे पूछा ये गया है कि उत्तर पदेश में तरही छेतर में किस प्रकार की वरस्पति मिलती है तो यह आपको ध्यान अकना है कि यहाँ पे सवाना प्रकार की यानि यह लंबी घासे यहाँ पे देखने को मिलती है नेक्स्ट हम बात के लेते हैं पूछा ये गया है कि उत्तर पदेश में वर्षा मुखेता किस मानसून से होती है तो ये आपको ध्यानक ने बंगाल की खाड़ी से होती है option number 2 आपका सही उत्तर हो जाएगा नेक्स्ट हम बात के लेते हैं यहाँ पूछा ये गया है कि उत्तर पदेश में कौन सी मिट्टी सर्वधिक छेतर में पाई जाती है तो ये आपको ध्यानक ने जलोड मिट्टी जो है वो सर्वधिक मातरा में पाई जाती है option number 4 आपका सही उत्तर हो जाएगा नेक्स्ट हम बात के लेते हैं पूछा ये गया है कि उत्तर पदेश में हिंदुस्तान अलुमूनियम कॉर्पोरेशन द्वारा अलुमूनियम कारखाना कहां इस्थापित किया गया तो ये करा गया था सोन भद्र के रेडु कूट में option number 3 आपका सही उन्सर होगा नेक्स्ट बात के लेते हैं पूछा ये गया है कि उत्तर पदेश में योजना आयोक का गठन के पिया गया था तो योजना आयोक का गठन 1971 में करा गया था option number 2 आपका सही आंसर होगा नेक्स्ट बात के लेते हैं पूछे ये गया है कि किस परियोशना में उतरपदेश, बिहार वा नेपाल सम्मिलित है ठीक है तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो गंड़क परियोशना के तहक ऑप्शन नमबर वन आपका मिलकुल सेवत्र हो जाएगा कब लेकर के आया गया था 1961 में 1961 में नेक्स्ट हम बात के लेते हैं पूछे ये गया है कि वरलासी में भारती कला परिशत की इस्थापना कब की गई थी तो ये करी गयी थी सन 1920 में आप्शन नमबर थी आपका बिलकुल सेवत्र हो जाएगा और अगर कोशन ये पूछ लेते हैं कि भारती कला परिशत की इस्थापना कहां होई थी तो दियान नखियेगा वरलासी नेक्स्ट बात के लेते हैं पूछे ये गया है कि पुद्र के जन्मोत्सव पर बुलंद मुंदेल खंड में किया जाने वाला लोकम्यत कौन सा है तो ये है खयाल लेते हैं यानि कि option number 1 आपका बिल्कुल सही उत्र है नेक्स्ट को लेकर के बात करें यहाँ पर पूछे ये गया है कि उत्तरी काली उपरदार म्रात भांट संसिक्ती से सम्मंदित इस्थल सोगौर इस्थित है तो सोगौर की बात करेंगे है ये सोगौर कहां पर इस्थित है ये आपको ध्यानक ना है गोरपूर में इस्थित है option number 3 आपका correct answer हो जाएगा next question को लेकर के बात करेते हैं पूछा ये गया है कि देश की कुल स्लम जनसंख्या में उत्तर परदेश की भागेदारी कितने प्रतिशत की है तो देखिए एक टम यहाँ पर आ गया है स्लम जनसंख्या इसका मतलब होता है मालिल आबादी ठीक है कितनी है धियान अकना है 9.5 प्रतिशात है यानि कि option number 4 आपका सही उत्तर हो जाएगा और अगर मैं देश के बिहाब पर बात करूँ तो उत्तर प्रदेश का चौथा इस्थान है कौन सा चौथा इस्थाम है और नंबर एक पर कौन है नंबर एक पर है महाराश्ट्रा next question को लेकर के बात करें पूछाए गया कि राम नौमी के ऑपसर पर किये जाने वाला जोगनी नत्र किस छेत्र से सम्मंदित है तो ये आपको ध्यान अकना है अवद छेत्र से सम्मंदित है option number 2 आपका correct answer हो जाएगा अवद छेत्र की बात आती है आयोद्या हो गया फैसाबा समीतियां गठित होती है तो इसका सही answer हो जाएगा 6 याने की option number 3 ठीक है ध्यान अक्येगा उत्तर परदेश जिला पंचायत में 6 समीतियां गठित होती है नेक्स को लेकर के बात कर लेते हैं पूछाए गया कि प्रसिद्ध देवी पाटन मंदिर इस्थित है तो ये आपको ध्यानक नहीं कहां पे है बलरामपुर में है यानि की option number 1 आपका बिलकुल सही उत्तर हो जाएगा और इसको पाटेश्वरी देवी मंदिर भी कहा जाता है next question को लेकर के बात करेते हैं यहाँ पे पूछा ये गया है कि वर्तमान में उत्तर प्रदेश के मुख निर्वाचन अधिकारी कौन है तो present time की बात करें मुख निर्वाचन अधिकारी जै कुमार शुगला जी है option number 4 आपका correct answer हो जाएगा next question को लेकर के बात करेते हैं यहाँ पे पूछा ये गया है कि उत्तर प्रदेश विधान परिशद के वर्तमान सभापती कौन है तो ये हैं कुवर मानवेद्र सिंग यानि की option number 2 आपका बिल्कुल correct answer हो जाएगा next question को लेकर के बात करेते हैं यहाँ पे पूछा ये गया है कि उत्तर प्रदेश में हिंदू जनसंख्या का पतिशत कितना है तो हिंदू जनसंख्या का पतिशत है 7.9.73 पतिशत यानि की option number 1 आपका बिल्कुल सही पतिशत हो जाएगा और अगर आपसे यही पूछ लेते हैं कि हिंदू जनसंख्या का पतिशत कितना है तो 19.26 पतिशत है नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं यहाँ पे पूछा यह गया है कि उत्तर प्रदेश में कुल केंद्री कारागार का मत्मब होता है सिंट्रल जेल की बात हो रही कितने सिंट्रल जेल है तो धियान लकिएगा 6 हैं यानि कि option number 3 आपका बिल्कुल correct answer हो जाएगा कोशन को लेकर के बात कर लेते हैं पूछा यह गया है कि 6 जुलो वाले उत्तर प्रदेश के कितने मंडल हैं तो यह आपको धियान लकना है तीन मंडल है option number 1 आपका बिल्कुल correct answer हो जाएगा ठीक है अब यह तीन मंडल कौन कौन से हैं नोट कर लीजेगा लखनौ हो गया कान द्रूपत गमार गायन के लिए पसिद है option number 1 आपका बिल्कुल सही उत्र हो जाएगा कहा का अलीगड का अत्रौली घराना next question को लेकर के बात कर लेते हैं यहाँ पे पूछा यह गया है कि पिपर हवा धातु लेक की प्राप्ती इस्थल किस जिले में है तो यह आपको धिया द्यानकना है सिधार्थ नगर में है option number 3 आपका बिल्कुल सही उत्र हो जाएगा next question को लेकर के बात कर लेते हैं यहाँ पे पूछा यह गया है कि दशावतार मंदिर कहां पर इस्थित है तो दशावतार मंदिर आपको धियानकना है ललितपुर में option number 2 आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा ठीक है ललितपुर में एक जगहा है देवगर तो देवगर नामक स्थान पर दशावतार मंदिर इस्थित है next question को लेकर के बात कर लेते हैं यहाँ पे पूछा यह गया है कि मद्दाताओं की संख्या की दृष्टी से सबसे बड़ा सांसदी ये छेत्र क नेक्स रम बात कर लेते हैं यहाँ पे पूछा यह गया है कि मद्दाताओं की संख्या की दृष्टी से सबसे चोटा सांसदी ये छेत्र कौन सा है तो यह आपको धियान अकना है बागपत है option number one आपका बिलकुल सही उत्तर हो जाएगा कितना है चंसंख्या की बात करें तो ये आपको धियान अकना है सारनात में इस्तित है option number three आपका बिलकुल सही उत्तर हो जाएगा नेक्स को लेकर के बात करें पूछा ये गया है कि प्रसिध तबला वादक गुदई महराज किस संगीत घराने से संबंदित है तो ये आपको धियान अकना है बरानस घराने से या आने कि option number one आपका बिलकुल सही उत्तर हो जाएगा नेक्स हम बात कर लेते हैं यहाँ पे पूछा ये गया है कि उत्तर पदेश में ज्यादा लोगों द्वारा बोली जाने वाली बोली कौन सी है तो भोश्परी बोली है यहाँ पे option number three आपका बिलकुल सही उत्तर हो next question को लिएकर के बात कर लेते हैं पूछा ये गया है कि बेलन घाटी सिंगरॉली घाटी एवं चकिया तहसील से किस काल के पुरातन साक्ष मिले हैं तो ये आपको धियान लेकने हैं पूरा पाशार काल से मिले हुए हैं option number two आपका सही आंसर हो जाएगा next हम बात कर लेते हैं पूछा ये गया है कि गौरक परवत पर चट्टानों को काड़ कर बनाई गई 24 तीर्थकारों की परतिमा के लिए परसिद्ध इस्थल कौन सा है तो ये है आपका महुबा option number three आपका सही आंसर हो जाएगा next question को लेकर के बात कर लेते हैं पूछा ये गया है कि सोगोरा कास से अभी लेका कहां से प्राप्त हुआ तो ये मैंने आपको पहले ही बताया था सोगोरा की अगर हम बात कर लेते हैं तो ये है आपका गौरपूर से यानि कि option number one आपका बिल्कुल सही उतर हो जाएगा next रम बात कर लेते हैं पूछा ये गया है कि पहली बार उतरपदेश दिवस का आयोजन कब हुआ था तो ये आपको ध्यान लेकना है 24 जनवरी 2018 में हुआ था यानि कि option number one आपका correct answer होगा next question को लेकर के बात कर लेते हैं पूछा ये गया है कि उतरपदेश में सिंगव सभिता इस्थल जहां पर कपास की खेती के साच मिले थे ये पूछा गया है आपको ध्यान लखना है कहां पे मेरट में यानि कि option number two आपका सही उतर हो जाएगा मेरट में कहां पे आलमगीर से next question को लेकर के बात करें यहां पे पूछा ये गया है कि गुपतो चरकाल में उत्तर भारत का केंद्री राजनीति केंद्र कौन सा है तो ये आपको ध्यान लखना है कनोज है option number four आपका सही उतर हो जाएगा next हम बात करें पूछा ये गया है कि परसिद्ध रेडुकेश्वर महादेव मंद्र कहां पर इस्तित है तो ये आपको ध्यान लखना है कहां पर है सोन भद्र में यानि की option number three आपका सही आंसर हो जाएगा next question को लेगर के बात करें पूछा ये गया है कि चैवन रिशी एवं मार्कडिय रिशी आश्रम कहां पर इस्तित है तो ये भी आपको ध्यान लखना है कहां पर है मैन पूरी में है option number two आपका सही आंसर हो जाएगा next time बात के लेते हैं पूछा ये गया कि चित्रकूर्ट मंडल एविं देवी पाटन मंडल के मुख्याले कहां है तो ये आपको ध्यान लखना है कहां पर है बांदा और गोंडा में option number one आपका बिल्कुल सही उतर हो जाएगा चित्रकूर्ट का बांदा में देवी पाटन का बूर्णा में next time बात के लेते हैं पूछा ये गया है कि उतर परदेश में वैदिक विज्ञान केंद्र कहां पर इस्तित किया है तो ये आपको ध्यान लखना है कहां पर है वरड़सी में option number four आपका सही उतर हो जाएगा नेक्स्ट हम बात के लेते हैं यहां पे पूछा ये गया है कि अंतर राष्टी ग्रीन फील्ड एरपोर्ट कहां इस्तापित हुआ तो ये आपको ध्यान लखना है गौतम बुद्धनगर में याने की option number three आपका बिल्कुल सही उतर हो जाएगा नेक्स्ट हम बात के लेते हैं पूछा ये गया है कि उतर प्रदेश परियतन एवं जैविक विवित्ता केंदर की इस्तापना कहां हुई तो ये भी आपको ध्यान लखनों में याने की option number one आपका बिल्कुल सही उतर हो जाएगा नेक्स्ट हम बात के लेते हैं पूछा ये गया है कि उतर प्रदेश में कितने जन्पत में कमर्शियल कोट का गठन किया गया है तो ये कितने में करा गया है 13 यहाँ पे आपका सही उतर हो जाएगा option number two next हम बात के लेते हैं पूछा ये गया है कि कैलाश मानसरोवर भवन की इस्थापना कहां हुई तो ये आपको धियान लखना है गाजियाबाद में option number three आपका बिल्कुल सही उतर हो जाएगा next question को लेकर के बात कर लेते हैं आपके पूछाए गया है कि परदेश में सरवधिक अनुसूचित जाती जनसंख्या वाला जिला कौन सा है तो ये आपको धियान लखना है कौन सा है सीतापूर है option number three आपका सही उतर हो जाएगा next question को लेकर के बात करें पूछाए गया है कि मन्रेगा के अन्तरगत सरवधिक रूजगार उपलब्द कर आने वाला राज जी कौन सा है तो ये आपको धियान लखना है उतर परदेश option number four आपका बिल्कुल सही उतर हो जाएगा present time के बारे में अगर हम बात के तो उतर परदेश ही कुछ महत्पूर जानकरिया में ध्यानक नहीं है जैसे कि इसकी राज़धानी लखनाओ है present time में इसके मुख मंत्री योगी आदितनाथ जी है और इसके गवणर है आनंदी बेन पटेल जी next बात के लेते हैं पूछा ये गया है कि उतर परदेश का पहला 1 ग्राम कौन सा है तो यह है बेल हत्ती ग्राम यानि की option नमर 1 आपका सही उतर हो जाएगा बेल हत्ती ग्राम कहां पर है सोन भदर में next question को लेकर के बात करें पूछा ये गया है कि ट्रॉनिका सिटी कहां इस्थापित है तो ट्रॉनिका सिटी को लेकर के बात करें गाजियाबाद में option number 3 आपका सही उतर हो जाएगा नेक्स्ट बात के लेते हैं पूछा ये गया है कि केंदरी बकरी अनुसंधान संस्थान कहा है तो ये भी आपको ध्यान लखना है मतुरा में है option नमबर वन आपका सही उतर हो जाएगा नेक्स्ट बात के लेते हैं पूछाए गया है कि जंजाती उधारा किये जाने वाला घर धरकहरी एवं चोला नरत्य किस छेत्र का है तो ये आपको धियान एकना है मिर्जापूर और सोनभद्र का है ओप्शन नमबर वन आपका करेक्ट आंसर होगा नेक्स्ट हम बात के लेते हैं पूछाए गया है कि उत्तर परदेश द्वारा पहली फिल्म नीती की घोशना कप की गई थी तो ये सन 1999 में करी गई थी ओप्शन नमबर थ्री आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा नेक्स्ट कोशन को लेकर के बात के लेते हैं पूछाए गया है कि मेरट एवं अजराणा घराना किस विधा के लिए प्रसिद्ध है तो ये आपको धियान अकना है तबला वादन के लिए प्रसिद्ध है आप्शन नमबर वन आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा नेक्स्ट कोशन को लेकर के बात करें पूछाए गया है कि बीरबल का जन्म इस्थान कहा है तो बीरबल का जन्म इस्थान कौन सा है जलून ठीक है जलून में एक जगा पड़ती है कालपी वो इनका जन्म इस्थान है और अगर आप से पूछते हैं कि बीरबल का रियल लेम क्या था ठीक है तो आपको ध्यानकना है महेश दास नेक्स्ट बात कर लेते हैं पूछाई गया है कि मद्धि पाशार युगीन इस्थल सराय नाहर राय इस्थित है ये आपको ध्यानकना है परताब गड़ में इस्थित है आपका बिल्कुल सही उतर हो जाएगा नेक्स्ट को लेकर के बात करें पूछाई गया है कि चित्तु पांडे ने 10 अगस 1942 को कहां पर आ इस्थाई सरकार इस्थापित कर नेत्वत्त किया था तो ये आपको ये कहां पर करा था बलिया में यानि कि option number 4 आपका सही उतर हो जाएगा नेक्स्ट को लेकर के बात करें पूछा ये गया है कि उतर परदेश इंडिया पोस्ट पेमिन बैंक का शुभारण कब किया गया था तो ये आपको धियान लखना है एक सिप्ट नमबर 2018 में करा गया था option number 2 आपका सही उतर हो जाएगा कहां से करा गया था तो वारणसी नाम धियान लखना है next question को लेकर के बात करें पूछा ये गया है कि उतर परदेश में पॉलिस्टर रेशे का कारखाना इस्थापित है तो पॉलिस्टर रेशे का कारखाना बारा मंकी में स्थापित है option number 4 आपका सही उतर हो जाएगा नेक्स्ट को लेकर के बात करें पूछा ये गया है कि उत्तर परदेश पर्थम फिल्म सेंटर का शिलायांच किया गया तो ये कहां पर करा गया था ओखला में करा गया था ओप्शन नमबर थ्री आपका सही उत्तर हो जाएगा नेक्स्ट बात के लेते हैं यहाँ पे पूछा ये गया है कि इटावा घराना या गौरीपूर घराना किस सुविधा के लिए प्रसिद्ध है तो इस सितार वादन के लिए प्रसिद्ध है ओप्शन नमबर टू आपका सही उत्तर हो जाएगा नेक्स्ट बात के लेते हैं पूछा ये गया है कि प्रसिद्ध सितार वादक पंडित रवी शंकर के संगीत घराने से संबंदित हैं तो ये हैं बरानस घराने से यानि की ऑप्शन नमबर वन आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा नेक्स्ट को लेकर के बात करें पूछा ये गया है कि बुंदेली बगेली बोली का प्रियोग होता है तो ये कहां पर होता है मिर्जापूर बांदा और चित्रकूर्ट में मुखिता इन बोली का प्रियोग होता है यानि कि ऑप्शन नमबर थ्री आपका सही उत्तर हो जाए लेक्स को लेकर के बात करें यहाँ पे पूछा यह गया है कि उत्तर प्रदेश का पहला नाइट सफारी पार्क कहा है तो पहला नाइट सफारी पार्क गेटर नॉड़ा में है यानि कि आप्शन नमर फोर आपका सही उत्तर हो जाएगा नाइट सफारी का मतलब यह है कि लोग यहां पे रात में भी घूम सकते हैं नेक्स कोशन को लेग SEC करें पुछा यह गया है कि डॉक्टर भीम राउब्लीस एकेडमी कहाँ इस्तित है तो डॉक्टर भीम राउब्लीस एकेडमी आपका मुरादा बाद में है औप्शन aanज आपका सही आंसर होगा अंसर क्या हो जाएगा कन्नौल यानि की option number three next question को लेकर के बात करें यहाँ पर पूछा यह गया है कि उतर प्रदेश में अब तक कितनी बार राश्पती शाहसन लगाया जा चुका है तो कितनी बार यहाँ पर राश्पती शाहसन लगा हुआ है दस बार option number two आपका सही आंसर हो जाएगा next question को लेकर के बात के लिए यहाँ पर पूछा यह गया है कि उतर प्रदेश में आठ साइकल ट्रैक वाला वेलोड्रोम स्टेडियम कहां है तो यह आपको धियान लगनाव में है यानि की option number three आपका सही आंसर हो जाएगा ठीक है जब समाजवादी पार्टी की गौवर्मेंट थी उस टाइम में यह बनाए गया था next हम बात के लेते हैं पूछा यह गया है कि सौतंत्रता के पश्चात उत्तर प्रदेश में इस्थापित होने वाला मेडिकल कालेज कौन सा है तो यह है आपका GSVM मेडिकल कालेज कानपूर में यानि की option number one आपका सही उत्तर हो जाएगा अब अगर बात यहाई यहाँ पर GSVM का मतलब कहा है तो गनेश शंकर विद्याती मेडिकल कालेज नेक्स्ट हम बात के लेते हैं पूछा यह गया है कि उत्तर प्रदेश में इस्थित शिवालिक पहाडियों को गौरकबुर के पास छेत्रों में क्या कहा जाता है तो इसको बोलते हैं डुन्डवा यानि की option number four आपका सही आंसर होगा next question को लेकर के बात करें पूछा यह गया है कि plastic city कहां इस्थापित है तो plastic city को लेकर के बात करें यह आपका औरया में है ओरया में दिबिया पूर नामक यह किस्थान है वहाँ पे plastic city इस्थापित है next question को लेकर करें बात करें पूछाए गया है कि विश्व का दूसरा मानव DNA bank कहा है तो ये आपको ध्यान रखनाओ में है विश्व का दूसरा और भारत का पहला कहाँ पर DNA bank लखनाओ में है नेक्स हम बात के लेते हैं पूछाए गया है कि प्राचीन एतिहासिक इस्थल अही छत्र की पहचान की गई है तो ये आपको धियान एकने कहां पर करें ये बरेली के रामनगर के रूप में यहने कि option number 4 आपका सही आंसर हो लाएगा नेक्स कोशन को लेकर के बात करें पूछाए गया है कि प्रसिध नाग वासुकी मंदिर एवं वेडी माधो मंदिर कहां इस्थित है तो ये आपको धियान एकना है प्रियाग राज में इस्थित है option number 1 आपका सही आंसर हो लाएगा नेक्स कोशन को लेकर के बात करें पूछाए गया है कि बिजेतुवा महावीरन मंदिर कहां इस्थित है तो ये आपको धियान एकना है कहां पर सुजदानपूर में है यानि कि option number 3 आपका सही उत्तर हो लाएगा नेक्स को लेकर के बात करें पूछा यह गया है कि अनात पिंडक एवं अंगुली माल स्टूप कहां इस्तित है तो यह धियान लखनों में है औप्शन नमबर फूर आपका सही उतर हो लाएगा नेक्स को लेकर के बात करें पूछाए गया है कि बटलर पैलेस अकबरी दर्वाजा कहां पर इस्तित है तो अकबरी दर्वाजा आपको ध्यान लखनों में है आप्शन नमबर फोर आपका सही उतर हो लाएगा next question को लेकर के बात करें पूछाए गया है कि वालमी की आश्रम कहाँ इस्थित है तो वालमी की आश्रम ध्यान लखिएगा चितरकूर्ट में है option number 1 आपका सही उतर होगा next question को लेकर के बात करें यहाँ पूछाए गया है कि परदेश पिछडा वर्ग वित्त एवं विकास निगम लिमिटेट की स्थापना कपी गई थी तो ये भी दियाने कियेगा 1989 में गरी गई थी option number 1 आपका सही उतर होगा और इसका headquarter कहाँ पे है लखनों में है next question को लेकर के बात करें पुछाए गया है next question को लेकर के बात करें पूछाए गया है कि एशिया का सबसे बड़ा सीविच ट्रीटमेंट प्लांट कहाँ है तो एशिया का सबसे बड़ा सीविच ट्रीटमेंट प्लांट आपको ध्यान अकना है लखनों में लखनों में कहाँ पे भरवारा नामक इस्थान पर नेक्स्ट बात के लेते हैं पूछा ये गया है कि जीवाश्मो वाला फॉलिलस पार्क कहां इस्थापित है तो ये कहां पे है ये है आपका सोन भद्र में option number 4 आपका सही आंसर हो जाएगा नेक्स्ट कोशन को लेकर के बात करें यहां पे पूछाएगा है कि उत्तर प्रदेश का पहला बागवानी कॉल सिंटर कहां है तो ये भी आपको धियान न किये का कहां पे है लखनो में है option number 2 आपका से उत्तर हो जाएगा लखनो में रहमान खेडा नामा कस्तान पर नेक्स्ट कोशन को लेकर के बात करें पूछाएगा है कि उत्तर प्रदेश में किर्शी वर्ष की गर्णा कब से कब तक होती है तो किर्शी वर्ष को लेकर के बात करें जैसे आपका वित्वर्ष होता है वैसे किर्शी वर्ष होता है और ये एक जुलाई से 30 जून तक यानि कि option number 1 आपका सही उत्र हो जाएगा नेक्स कोशन को लेकर के बात करें पूछाएगा है कि उत्र प्रदेश में नकसल प्रभावी जिले कौन से हैं ठीक है कौन से है मतलब कितने हैं ठीक है ये भी आपको धियान लगते हैं दोनों बाते हैं आपके कर लेंगे तो नकसल प्रभावी शेत्र जे वो आपके तीन है यानि कि option number two आपका सही उत्तर हो जाएगा अब ये तीन शेत्र कौन से हैं ये भी धियान लगते हैं सोनबद्र हो गया मिर्जापुर हो गया और चंदॉली हो गया नेक्स हम बात के लेते हैं पूछाए गया है कि discovery पार्क निर्माणा धीन है तो ये आपको धियान लगते हैं अमेठी में यानि कि option number one आपका सही उत्तर हो जाएगा नेक्स कोशन को लेकर के बात करें पूछाए गया है कि मुंग ताल एवं विसैथा ताल कहां इस्तित है तो ये आपको धियान लगते हैं रैबरेली में है option number four आपका सही आंसर होगा नेक्स हम बात के लेते हैं पूछाए गया है कि मुधा बांध किस नदी पर निर्मित है तो मुधा बांध को लेकर के बात करें ये आपका बिर्मा नदी पर है यानि कि option number three आपका सही उत्तर हो लाएगा और कहां पड़ता है तो हमीरपूर में नेक्स कोशन को लेकर के बात करें पूछाए गया है कि उत्तरपदेश का सबसे उचा बांध कौन सा है तो सबसे उचे बांध को लेकर के बात करें तो ये आपको धियान रखना है कौन सा है राम गंगा बांध है option number two आपका सही उत्तर हो जाएगा राम गंगा बांध कहां पे लोकेटेड है बिश्णोहर में नेक्स को लेकर के बात करें पूछा यह गया है कि पैलेडियम प्लैटिनम एवं यूरेनियम पाया जाता है तो यह आपको धियान लखना है कहां पे ललितपूर में पाया जाता है ऑप्शन नम्बर थी आपका सही उत्र हो जाएगा ठीक है बहुमोल लिखनी जे बहुती कम मातरा में सीमित मातरा में ललितपूर में पाया जाते हैं नेक्स बात के लेते हैं पूछा यह गया है कि उत्तर पदेश में काला हिरन स्लनक्षण केंद्र कितने हैं तो काला हिरन स्लनक्षण केंद्र दो हैं आपको धियानक ने आप्शन न विश्व के कुल सारस पक्षी का कितना प्रतिशत उत्तर प्रदेश में मिलता है तो ये आपको मिलता है 40 प्रतिशत यानि की option number 1 आपका सही उत्तर हो जाएगा next question को लेकर के बात करें पूछा ये गया है कि सबसे नया वन्य जीविहार कौन सा है तो सबसे नया वन्य जीविहार कच्छुआ वन्य जीविहार यानि की वरलसी का है next बात के लेते हैं पूछा ये गया कि उत्तर पदेश राज्य सड़क परिवाहन निगम की इस्थापना कप की गई थी तो ये ध्यान नकी का कप करी गई थी 1972 में करी गई थी एक जून 1972 में option number 4 आपका सही उत्तर हो जाएगा next question को लेकर के बात के लेते हैं पूछा ये गया कि पंच मेहल कहां इस्थित है तो पंच मेहल आपको धियान लेकने कहां पे आगरा में है option number 4 आपका सही उत्तर हो जाएगा आगरा के फतेपूर सीक्री में next बात के लेते हैं पूछा ये गया कि मलमल पर छपाई का परमुख केंद्र कहां है तो मलमल पर छपाय का परमुख केंद्र मधुरा में है option number 1 आपका सही उत्तर होगा next बात के लेते हैं पूछा ये गया कि पाथरी कलेस्टर का परमुख केंद्र है तो बुलंद शहर के खुरजा नामक सान पै नेक्स बात के लेते हैं पूछा ये गया है कि चेरी चेरो जनजाती कहा निवास करती है तो चेरो जनजाती आपको धियान लेकना है कहा पर निवास करती है सोन भद्र एवं चंदौली में ओप्शन नमर फोर आपका सही उतर हो जाएगा नेक्स कोशन को लेकर के बात के लेते हैं यहाँ पे पूछा ये गिया है कि पंखा एवं पनिका जिंजाती का निवास है तो पंखा एवं पनिका जिंजाती का निवास आपको धियान लखना है सोनभत्र एवं मिर्जापुर में है next question को लेकर बात के लेते हैं पूछाई गिया है कि पूर्व का Oxford कहा जाता है तो पूर्व का Oxford इलहाबाद विश्विदाले को कहा जाता है सन 1877 में इसकी इस्थापना करी गई थी next हम बात के लेते हैं यहां पे पूछाई गिया कि परदेश का पहला विकलांग विश्विदाले कहां है तो यह आपको ध्यान अकने कहां पे चित्रकूर्ट में है ओप्शन नम्बर 3 आपका सही उत्तर हो जाएगा क्या नाम इसका जगदुरू राम मतचारिया विश्व विकलांग विश्विदा नेक्स बात के लिएते हैं पूछाई गिया कि प्राचीन एतिहासिक इस्थल हुलास एवं हुलास खेड़ा कहां पर इस्थित है तो यह आपको ध्यान अकने कहां पे हैं लखनव एवं सहारनपूर में आपका सही उत्तर हो जाएगा यह जो हुलास नामकिस्थान है यह आप प्रियम महल कहां इस्थित है तो यह आपको ध्यान अकने आगरा में हैं साही चीज़े ऑप्शन नमर टू आपका सही उत्तर हो जाएगा आगरा में कहां पे फतेपुर सीक्री नेक्स बात के लिएते हैं पूछाई गया है कि भारत में सरवदिक मेंता ओयल उत्पादक अधारित विशु का पर्थम सिलिका पावर प्लान कौन सा है तो यह है आपका मतुरा में आप्शन नमर वन आपका विल्कुल सही उत्तर हो जाएगा नेक्स्ट बात के लिएते हैं पूछा यह गया है कि उत्तर प्रदेश के किस जिले में ग्रेफाइट के भंडारों का पत हैं ओटकी थे तो यह आपको ध्यान लखने कहां पर गाजियाबाद में आपने में आपका सही आंसर हो जाएगा नेक्स्ट बात के लिएते हैं कि हिंदुस्तानी एकैडं़ी की स्थापना चिए खियान लखनाने तो ये पारित करा गया था 1975 में option number 2 आपका सही उतर होगा. Next बात कर लेते हैं पूछा ये गया कि नेपाल की सीमा से लगने वाले उत्तर परदेश के कितने जिले हैं तो ये ध्यान लखिएगा 7 जिले हैं option number 3 आपका सही उतर होगा. Next question को लेकर के बात करें पूछा ये गया कि उत्तर परदेश में पवन उर्जा मॉनेटरिंग इस्टेशन कितने हैं? तो पवन उर्जा मॉनेटरिंग इस्टेशन तीन हैं यानि कि option number 2 आपका सही उतर होगा. कौन कौन से ये तीन हैं? गोरकपूर, चित्रकुट और महोबा में Next question को लेकर के बात करें पूछा ये गया कि उत्तर परदेश में खानवा का परसिद्ध युद्ध कब हुआ था? तो खानवा का परसिद्ध युद्ध उत्तर परदेश में 1527 में हुआ था, option number 1 आपका सही उतर हो जाएगा. Next question को लेकर के बात करें, पूछा ये गया है कि उत्तर परदेश के किसान अंदोलन का नेततों किस नेता ने किया था? ठीक है? तो ये करा था, पढ़नी जवालना नहरू जी ने, option number 4 आपका सही उतर होगा. Next question को लेकर के बात करें, पूछा ये गया है कि उत्तर परदेश में आगरा नगर पर बाबर ने कब अधिकार किया था? तो ये कलिया था, 1526 इस वी में, यानि की option number 2 आपका सही उतर होगा. Next question को लेकर के बात करें, यहाँ पर पूछा ये गया है कि उत्तर परदेश में सामुगण का प्रसिद्ध युद्ध कब हुआ था? तो सामुगण का प्रसिद्ध युद्ध 1658 में हुआ था, option number 3 आपका सही उतर होगा. Next question को लेकर के बात करें फूंचुछा ये गया है कि उत्तर परदेश में चोखंडी स्थूप कहां इस्थित है? तो ये आपको ध्यान लखना है, सारनात में इस्थित है, option number 4 आपका सही उतर होगा. नेक्स कोशन को लेकर के बात के लिए पूछा ये गया है कि उतर परदेश में आयोध्या में इस्थित शिरालेख किस काल का है ये आपको ध्यान लखना है शंगू काल का है ऑप्शन नमबर थ्री आपका सही उतर होगा नेक्स कोशन को लेकर के बात के लेते हैं पूछा ये गया है कि उतर परदेश में मुगल कालीन लाल किला कहां पर इस्थित है तो ये आपको धियान अकना है आगरा में है आप्शन नमबर 4 आपका सही उतर होगा नेक्स बात के लेते हैं पूछा ये गया है कि उतर परदेश में अकबर की रानी जोधा भाई का महल कहां पर इस्थित है तो ये आपको ध्यान लखना है फतेपुर सीगरी में इस्थित है option number one आपका सही उतर होगा next बात के लेते हैं पूछा ये गया है कि उतर परदेश में निमखित में से किस नगर में दिया सलाई बनाने का कार खाना नहीं है तो ये धियान लखिएगा आगरा में नहीं है option number three आपका सही उतर होगा next बात के लेते हैं यहां पे पूछा ये गया है कि उतर परदेश के किस जिले में त्रिवेडी structural limited कार खाना है तो ये आपको धियान लखना है इलाहबाद म है option number four आपका सही उतर होगा next बात कर लेते हैं पूछा ये गया है कि उतर परदेश में स्रिमेंट के कार खाने कहां पर इस्थित हैं तो स्रिमेंट के कार खाने आपको धियान लखना है चुर्क वा डल्ला ठीक है यहां पर आपका option number four आपका सही उतर पूछाएगा next question को लेकर के बात कर लेते हैं पूछा ये गया है कि उतर परदेश का सूश्म यंत्र बराने का प्रम को उद्दोगी केंद्र कौन सा है तो यह आपको धियान लखना है कहां पे हैं लखनो में है option number one आपका बिल्कुल सही उतर हो जाएगा next बात कर लेते हैं पूछा ये गय option number four आपका सही उतर होगा next question को लेकर के बात कर लेते हैं यहां पे पूछा ये गया है कि पूरे उतर परदेश को कुल कितने निर्वाचन छेत्रों में विभाजित किया गया है तो ये आपको धियान लखना है कितने निर्वाचन छेत्रों में करा गया 404 यानि कि option number three आपका सही उतर हो जाएगा next question को लेकर के बात करें पूछा ये गया है कि उतर परदेश के किस इस्थान पर मात्मा बुद्ध नी निवारर प्राप्त किया था ये आपको धियान लखना है कहां पे करा था कुशीन अगर में option number three आपका सही उतर हो जाएगा next question को लेकर के बात कर ले सही उतर हो जाएगा next question को लेकर के बात करें पूछा ये गया है कि उतर परदेश का कौन सा लोक निरत गुजरात के डांडिया निरत जैसा है तो ये आपको धियान लखना है पाई डांडा जो है वो गुजरात के डांडिया निरत जैसा है option number four आपका सही उतर हो जाएगा next बात के लेते हैं यहां पे पूछा ये गया है कि उत्तर परदेश का छोल या निरत गती किस जाती से में प्रचली थे तो किस जाती में प्रचली थे ये आपको धियान लखना नाम का पड़ा ठीक है अभी जो उत्तर परदेश का नाम है यह आपको धियान लखना का पड़ा है बारा जनवरी 1950 में option number two आपका सही उतर होगा next question को लेकर के बात के लेते हैं पूछा ये गया है कि उत्तर परदेश को किरशी द्वारा लगभग कितने प्रतिशत आय होती ह ठीक है तो किरशी से कितने प्रतिशत की आय होती है ये पूछा गया है और सब प्रतिशत option number two आपका सही उतर हो जाएगा next बात के लेते हैं पूछा ये गया है कि उत्तर परदेश में रॉक विसफोर्ट कहां पाया जाता है तो रॉक विसफोर्ट आपको धियान लखना है बादा में पाया जाता है option number one आपका सही उतर हो जाएगा next बात के लेते हैं यहाँ पे पूछा ये गया है कि तंबाकु की किरशी उत्तर परदेश में किस कार के लिए की जाती है तो ये आपको ध्यान लकना है खाने और हुका है तूछ ठीक है option number three आपका सही उतर हो ये वो रभी ठीक है option number three आपका सही उतर हो जाएगा next बात के लेते हैं यहाँ पे पूछा ये गया है कि उत्रपरदेश में गौखल बेराज का निर्माड कब प्रारंब किया गया था तो ये आपको ध्यान लकने दिसंबर 1990 में करा गया था option number one आपका सही उतर हो जाएगा next बात के लेते हैं पुछा ये गया कि उत्रपरदेश में शारदा नहर प्राडाली की निर्माड कार किस वर्श किया गया था तो ये आपको ध्यान लकने उनिस देस में 1988 में करा गया था option no.3 आपका सही उतर औरो जाएगा next रहाण एया next हम बात के लेते हैं पूछा ये गया कि उतर प्रदेश में भारती वन्य जीव परिशत की इस्थापना कप की गई थी तो ये करी गई थी 1952 में option number 3 आपका सही उतर होगा next बात के लेते हैं पूछे ये गया कि उतर प्रदेश में वनों को प्रशासनिक द्रश्टी से कितने भागों में बाटा गया है तो ये आपको धियान अकना है कितने 6 भागों में बाटा गया है option number 3 आपका सही उतर होगा next बात के लेते हैं पूछे ये गया है कि कथा किस वरच से बनाए जाता है तो कथा आपको धियान अकना है किसे खैर से है ठीक है option number 1 आपका सही उतर होगा नेक्स्ट बात के लेते हैं पूछा ये गया है कि चंबल राष्टी अभ्यारण प्रदेश के किस जिले में इस्थित है तो ये है आपका बाना जिले में आप्शन नमर फोर आपका सही उतर होगा नेक्स्ट बात के लेते हैं आपे पूछा ये गया है कि उत्रप्रदेश का कौन सा नगर ताला उद्दुग के लिए परसिद है तो ये धिया नखियेगा अलीगण आप्शन नमबर थ्री आपका सही उत्र हो जाएगा नेक्स्ट बात के लिते हैं आप पुशे ये गया कि उत्तर प्रदेश का कौन सा नगर शृराम की जन्म स्थली है तो यहै आयोध्या option number 1 आपका सही उत्तर होगा नेक्स्ट बात करिते हैं पुछा ये गया तो ये आपको ध्यानक नहें। नेक्स बात करिते हैं पुछा ये गया कि अत्रपर्देश का कौन सा नगर श्रीक्रिष्न की जन्विस्तली है तो ये सभी को पता ही होगा कौन सा मथुरा है। आप श्यूत्तर हो गारान अम्जान के लिए पूछा ही गया है कि करल वास प्रदेश के किस जिले में इस्तित है तो यह आपको द्यान लागने बुलंद शहर में है ऑप्शन नमर 4 आपका सईउत्तर होगा नेक्स्ट बात कहलेते हैं, पूछाब यह गया है कि पर्देश में कृतिम रबण का कारखाना अवस्थित है, तो यह आपको लिहान कहले हैं, कहाँ पर है, गाजियाबाद में, ऑप्चन नमर नमर प्षू आपका, सही उतर होगा, नेक्स्ट हम बात कहलेते हैं, यहाँपे, गया है कि प्रदेश की सबसे महतपूर नगदी फसल है तो सबसे यहां पे नगदी फसल की बात करी गई है तो आपको धियान लखता है गन्ना है सरवधी छेतरपल की आम की प्रयाती है ऑप्शन नमर फूर आपका सही उतर होगा नेक्स्ट हम बात के लेते हैं पूछा यह गया है कि रोजगार की द्रश्टी से उत्रपरदेश का सबसे बड़ा उद्दोग है तो सबसे बड़ा जो उद्दोग है वो है हतकरदा नेक्स्ट बात के लेते हैं पूछा यह गया है कि उत्रपरदेश में इस्थित बरसाना का होली कुट्सो किस नाम से प्रसिद्द है तो यह आपको धियान लखेगा लटमार होली के नाम से ऑप्शन नमर थ्री आपका सही उतर होगा नेक्स्ट बात के लेते हैं पूछा यह होगा नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं पूछे यह गया है कि उत्तर प्रदेश की पूर्व सीमा निम्लिकित में से किसे मिलती है तो पूर्व सीमा निम्लिकित में से अगर मैं बात क्यूं तो बिहार से मिलती है option no.3 आपका सही उत्तर होगा नेक्स्ट हम बात करते हैं, पूछा या गया है कि उत्रपरदेश में उत्री भाव को कौन से देश की सीमा इतिस्पश करती है, ये आपको धियानक ने नेपाल से option number 3 आपका रहें गया है, आपका सही उत्तर हो जाएगा नेक्स्ट हम बात के लेते हैं पूछा ये गिया है कि उत्रप्रदेश में नागरिक उर्डियन प्रशिक्षण केंद्र कहां पर इस्तित है तो ये है आपको इलाहबाद में आप्शन नमबर 4 आपका सही उतर हो जाएगा नेक्स्ट हम बात करें पूछा ये गया है कि उत्रप्रदेश चलचित्र विभाग के स्थापना कब हुई थी तो ये आपको ध्यानक नहीं 1975 में हुई थी आप्शन नमबर 4 आपका सही उत्तर हो जाएगा नेक्स्ट हम बात करेते हैं पूछा ये गया है कि उत्रप्रदेश की राज की संग्राले लखनों की स्थापना का पी गई थी तो ये करी गई थी 1863 में ऑप्शन नमबर 3 आपका सही उत्तर बुझाएगा नेक्स्ट हम बात करेते हैं लास्ट कोशन को ले करके वो पूछा ये गया है कि उत्रप्रदेश में पशुपालन विबाग की स्थापना का पी गई थी तो 1944 में करी गई थी ऑप्शन नमबर 3 ये थे आपके महत्पोर कोशन को जिनको हम लोगा ने बहुत अच्छे और डिटे और देझ आक believing so friends thank you and all the very best for your examination